हेलो दोस्तों, नमस्कार। santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश प्रीलिम्स के जितने भी पेपर हुए हैं प्रीवियस ईयर के, हम उसको आपको सोल्यूशन में ला रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं आज सन 2000 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसके मतलब पूरा विश्लेषण कर लेते हैं, ठीक है, सोल्यूशन कर लेते हैं। तो चलते हैं बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। कौन सा पहला क्वेश्चन है, देखिए इससे पहले हमने उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक क्वेश्चन कर लिया है। जो लोग नए होंगे जाके प्लेलिस्ट बना है उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार तेईस तक पेपर सॉल्यूशन, वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम इसको कर लेते हैं। जो लोग नए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है। देखिए आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेगा, इसके बाद आपको कुछ सोचने का समय मिलेगा क्योंकि हमने यहाँ इरेज कर दिया है जो आपका आंसर यहाँ दिया रहता है उसको हम क्वेश्चन पढ़ने के बाद हम उसको दिखाएंगे, ठीक है, शो करेंगे। तो चलते हैं हम देखते हैं, इससे आपको थोड़ा सा टेस्ट भी आपका हो जाएगा। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीत की अध्यक्षता की गई थी, किसके द्वारा की गई थी? तो ये किसके द्वारा की गई थी आपको बताना है। तो किसके द्वारा की गई थी, तो पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के पश्चात चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में, कहाँ पर? राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। अभी तो अभी आप, आपको पता नहीं चला। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने की थी। महाकश्यप कहीं है, ये देखिए महाकश्यप द्वारा। इस समय मगध का शासक कौन था? अजात शत्रु। तो मगध का शासक अजात शत्रु था, लेकिन अध्यक्षता किसने किया था? महाकश्यप किया था। इसमें बुद्ध के दो शिष्य आनंद और उपाली उपस्थित हुए थे। तो इसी बौद्ध सभा में आनंद और उपाली उपस्थित हुए थे, जो क्रमशः धर्म और विनय, जो क्रमशः धर्म मतलब आनंद जो थे वो धर्म और उपाली जो थे विनय के प्रतीक माने गए थे। तो आपके पेपर में ये भी पूछा जाता है कि आनंद किसके प्रतीक? धर्म के प्रतीक, उपाली विनय के प्रतीक माने जाते हैं। इसी संगीत में बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सुत्त और विनय नामक दो पिटकों में किया गया, ठीक है। तो किसमें? सुत्त और विनय नामक दो पिटकों में किया गया। तो यहाँ से देखिए कई क्वेश्चन आपके बन गए हैं। तो यहाँ पर देखते हैं आंसर कौन आता है, ए वाला आता है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। इसी प्रकार से आपको हम करवाएंगे पूरा क्वेश्चन, लेकिन देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समय लग सकता है, लेकिन जिनके पास थोड़ा सा कम समय होगा प्लीज़ वो वीडियो को टू की स्पीड में देख लेंगे या वन पॉइंट फाइव की स्पीड में देख लेंगे, क्योंकि यहाँ पर पूरा सोल्यूशन पढ़ना, इसके बाद ये करना तो समय लगेगा, ठीक है। चलते हैं पहला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ क्या करा। दूसरा क्वेश्चन, यहाँ राजा का रहा है और राज्य का रहा, कौन सा मतलब सुमेलित है, इसको आप वीडियो पॉज करके सुमेलित करिए, इसके बाद हम तो आपको बता ही रहे हैं। देखिए यहाँ पर राजा, राज्य, राजधानी। अब देखिए अवंती की राजधानी क्या है? अवंती की राजधानी उज्जैनी थी, प्रघोत वहाँ का राजा था। वत्स की राजधानी क्या है? कौशाम्बी है। कोसल की राजधानी श्रावस्ती है थी और मगध की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह, ठीक है, तो राजगृह या गिरिव्रज जहाँ प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी, यहाँ इसका राजधानी मतलब राजा था आजाद शत्रु। तो कौन सा यहाँ पर आपका सही होगा? सी वाला सही होगा, ठीक है। तो मतलब मिला लीजिएगा इसको, ऐसे ही है, ठीक है। तो यहाँ पर उदयन कौशाम्बी, ठीक है, उदयन वत्स का राजा था, कोसल का प्रसेनजित था, मगध का आजाद शत्रु था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन बताइए, कल्हड़ के राजतरंगिणी को किसने आगे बढ़ाया? किसने आगे बढ़ाया कल्हड़ की राजतरंगिणी को? तो देखते हैं किसने आगे बढ़ाया। अब देखिए पहले इसके बारे में देखते हैं। कल्हड़ की राजतरंगिणी की रचना जयसिंह के शासनकाल में शुरू किया गया। किसके शासनकाल से? जयसिंह के शासनकाल में शुरू किया गया, जिसको जोनराज, प्रज्ञा भट्ट और श्रीवर ने आगे बढ़ाया, ठीक है। राजतरंगिणी में कुल आठ तरंगों में प्रथम तीन में कश्मीर का इतिहास है। क्या कुल आठ तरंगों में, जो जैसे आठ उसमें कह सकते हैं पाठ था, तो उसमें जो प्रथम तीन में कश्मीर का इतिहास है। इसके पश्चात तरंगों में कारकोट, उत्पल, लोहार वंश का इतिहास है। जोनराज श्रीवर द्वारा द्वितीय राजतरंगिणी में ग्यारह सौ उनचास और चौदह सौ पचास ईस्वी तक कश्मीर के इतिहास का वर्णन है। अब देखिए श्रीवर की राजतरंगिणी में ग्यारह सौ उनचास और तेरह सौ छियासी ईस्वी तक कश्मीर के इतिहास की जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? डी वाला होगा, ठीक है, डी वाला आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। तो सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की थी बताइए? तो किसने की थी? तो ये सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने की थी। अब देखिए गयासुद्दीन तुगलक के छोटे भाई रज्जब और किसी राजपूत कन्या से उत्पन्न फिरोज शाह तुगलक ने लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। फिरोज शाह के अनेक लोक कल्याणकारी कार्य प्रसिद्ध पाए, प्रसिद्धि पाई, जैसे उसमें तीन सौ नगरों का निर्माण करवाया। उसमें लाल किला के निकट फिरोज शाह कोटला, जहां पर क्रिकेट मैच होता है, फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए जो प्रसिद्ध है, फतेहाबाद, हिसार हरियाणा का, जौनपुर, ठीक है, मतलब उत्तर भारत, मतलब सिराज कहा जाता था उत्तर भारत का, ठीक है, ये जो और फिरोजपुर आदि प्रमुख थे। देखिए इतने मतलब प्रसिद्ध अभी भी यहाँ पर सब हैं, तो ठीक है, फिरोज शाह तुगलक। तो यहाँ पर कौन सा आंसर होगा? सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने किया, ठीक है।
प्लीज़ हम थोड़ा सा स्लो चलते हैं ताकि सबको साथ लेकर चल सके। अगर थोड़ा सा आपको लगेगा स्पीड ज़्यादा बढ़ाना है तो प्लीज़ आप स्पीड को आगे कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें ऑप्शन होता है यूट्यूब में। किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया? तो डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण तो देखिए इब्न बतूता था। इब्न बतूता ने पुस्तक अपनी, इसकी पुस्तक कौन थी? रेहला। याद रखिएगा इब्न बतूता की पुस्तक है रेहला, याद रखिएगा। रेहला में डाक व्यवस्था का, गुप्तचर व्यवस्था, विदेशी व्यापारियों के आगमन का वर्णन किया गया है। यह अफ्रीकी यात्री लगभग 1333 में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया। तो ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, इसीलिए मैं आपको सब कुछ करवाता हूँ। 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया। इसने नगाड़ों की भारी ध्वनि के बीच एक स्त्री के सती होने का वर्णन किया। मतलब लोग नगाड़े उगाड़े बजा रहे थे और एक स्त्री सती हो रही थी। कितना मतलब क्रूर शासन, क्रूर लोग थे उस समय, ठीक है। आप हो सकता है आप कहें वो अच्छे लोग थे, लेकिन वहाँ सब ये सब जो इस मतलब प्रथा थी, ये एक क्रूर राजा और क्रूर प्रजा की, ठीक है, क्रूर राजा और उसकी क्रूर प्रजा की शासन था, ठीक है, कोई भी राजा हो। तो इब्न बतूता की पुस्तक रेहला, ठीक है, तो याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा यही, ठीक है। तो क्या आंसर था? डाक व्यवस्था, ठीक है। किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्मित किए? किसने चांदी के सिक्के निर्मित किए? तो महमूद गजनवी द्वारा लक्ष्मी देवी की आकृति से युक्त चांदी के सिक्के जारी किए गए महमूद गजनवी द्वारा, ठीक है। यहाँ तो हमने दिखा दिया आंसर, जिन पर एक तरफ संस्कृत का मुद्रा लेख स्थित है। अब अब नहीं दिखा, देखिए सरके सुल्तानों के शासनकाल में निम्न स्थानों में किसे पूर्व का सिराज, ठीक, अभी मैं शायद उत्तर का सिराज बोला था, सॉरी गलत है, पूर्व का सिराज, ठीक है, पूर्व का सिराज था। तो पूर्व का सिराज कौन है? जौनपुर। जौनपुर को पूर्व का सिराज बोला जाता है, ठीक है। इब्राहिम सरकी 1402 1436 ईस्वी में सरकी वंश का महानतम शासक हुआ। जौनपुर नगर को उसने अनेक इमारतों, मस्जिदों और से सुशोभित किया, जिसमें अटाला मस्जिद, आपसे पूछ सकता है अटाला मस्जिद कहाँ पर है, तो ये जौनपुर में। इस प्रकार साहित्य और स्थापत्य कला के क्षेत्र में विकास के कारण जौनपुर भारत का सिराज के नाम से विख्यात हुआ। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने करवाई थी। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि जौनपुर की स्थापना किसने करवाई थी? फिरोज शाह तुगलक ने करवाई थी, ये याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं, ये यहाँ पर देखते हैं। अपने मदुरा विजय काव्य में अपने पति के विजय के अभियानों का वर्णन करने वाली कवयित्री थी। तो ये कौन थी, कौन सी कवयित्री थी?
अब देखिए यहाँ पर, तो रामेश्वर तक अपने साम्राज्य के विस्तार के उद्देश्य से बुक्का ने अपने बेटे कुमार कंपन को मुद्रा विजय के लिए भेजा। इस अभियान को पुत्र कुमार कंपन ने सफल बनाया। इस मुद्रा विजय के विषय में कुमार कंपन की कवित्री पत्नी गंगा देवी, ठीक है, ने अपनी रचना मदुरा विजय में उल्लिखित किया। तो ये दक्षिण भारत की भारत का इतिहास है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, ये ये वाला क्वेश्चन बताइए कौन सा सही है। दारा शिकोह ने किस शीर्षक के अंतर्गत उपनिषदों का फारसी में अनुवाद कराया? मतलब जो उपनिषद का फारसी में अनुवाद किस शीर्षक के अंतर्गत करवाया, ठीक है, दारा शिकोह ने, तो किसके अंतर्गत किया? देखिए देखते हैं, शाहजहां और मुमताज महल के सबसे बड़े पुत्र कौन थे? दारा शिकोह ने बावन उपनिषदों का फारसी में अनुवाद सिर्र ए अकबर नाम से किया। किसके नाम से? सिर्र ए अकबर नाम से किया। कई बार देखिए, अभी मैं आपको ही पढ़ा रहा हूँ, उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार के बीच हो गया, लगभग ये दो से तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है। सिर्र ए अकबर किसने उपनिषदों का अनुवाद सिर्र ए अकबर के नाम से किया गया। दारा को उसकी सहिष्णुता और उदारता के लिए लेनपुल ने लघु अकबर कहा। किसने? लेनपुल ने लघु अकबर कहा। किसको? दारा को, क्योंकि अकबर भी सहिष्णु था तो ये भी मतलब सहिष्णु था, इसीलिए इसको लघु अकबर कहा गया। शाहजहां ने दारा को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी। दारा ने एक मौलिक पुस्तक मजम उल बहरीन की रचना की थी, ठीक है, तो ये याद रखिएगा कौन? सिर्र ए अकबर यहाँ पर सही होगा, डी वाला। चलते हैं नेक्स्ट। बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ कर की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया? तो किसने किया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बनारस के संत कविचंद्र के नेतृत्व में बनारस के पंडितों के कहने पर किसके? कविचंद्राचार्य। कौन थे? कविचंद्राचार्य, ठीक है, देखते हैं, ठीक है, कविचंद्राचार्य के नेतृत्व में पंडितों के कहने पर शाहजहां ने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया। और ज्ञातव्य हो, अकबर ने पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में बनारस और इलाहाबाद में तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था, जिसे पुनः शाहजहां ने लगाया था, ठीक है। तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में बनारस और इलाहाबाद में तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया गया था और शाहजहां ने पुनः लगा दिया था, ठीक है। तो कबिया कविंद्राचार्य, यह याद रखिएगा, कविंद्राचार्य इंपॉर्टेंट है, कविंद्राचार्य, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, किस इतिहासकार ने दीन ए इलाही धर्म को अपनाया? तो दीन ए इलाही धर्म को किस इतिहासकार ने अपनाया था? तो चलते हैं, देखते हैं किसने अपनाया था। अब्दुल कादिर बदायूं ने, ठीक है, अब्दुल कादिर बदायूं। अकबर, अकबर ने दीन इलाही को पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में स्थापित किया था और अब्दुल कादिर बदायूं ने दीन इलाही धर्म को स्थापित किया, मतलब धर्म, दीन इलाही को धर्म कहा। किसने? अब्दुल कादिर बयान, अब्दुल कादिर बदायूं ने। तो ये याद रखिएगा, दीन इलाही को अकबर ने कब स्थापित किया था? पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और ये जो ये पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जाते हैं, मतलब ये डेट दे देता है कि कौन सा पहले हुआ था, कौन सा बाद में हुआ था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये मत देखा करिए कि क्वेश्चन कौन सा है, इसका आंसर क्या होगा। जो बीच में ये है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन आपके यहाँ से बनने की ज़्यादा संभावना रहती है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा, मैं इस पर ध्यान उतना कम देता हूँ। मैं नीचे वाला जो बॉक्स में दिया रहता है इस पर ज़्यादा ध्यान देने की कोशिश करता हूँ। बदायूं ने कहा कि अकबर धीरे धीरे इस्लाम से दूर हो गया। उसने हिंदू, ईसाई, पारसी इत्यादि धर्मों के आचार्य को बुलाकर एक धर्म की स्थापना किया जिसका नाम था दीन ए इलाही, ठीक है, पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। बीरबल इस धर्म को अपनाने वाला एकमात्र हिंदू था। तो ये आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा एकमात्र हिंदू था जिसने दीन ए इलाही धर्म को अपनाया, तो वो कौन था? बीरबल था। किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना ने सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो किस बादशाह के कार्यकाल में? तो वो कौन था? औरंगजेब ही था, ठीक है। तो औरंगजेब था जो इसके शासनकाल में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। औरंगजेब के समय में हिंदू मनसबदारों की संख्या लगभग तैंतीस परसेंट थी, जबकि शाहजहां के में यह मात्र चौबीस दशमलव सात परसेंट थी। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है ये बताना है आपको। तो ये द्वितीय ताजमहल कौन सा मकबरा? तो ये आपका ये रबिया और दौरानी वाला मकबरा। औरंगजेब के अंग्रेज औरंगजेब ने औरंगाबाद में अपनी प्रिय पत्नी रबिया उद दौरानी के मकबरे का निर्माण सोलह सौ अड़सठ में सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में करवाया था। इसकी स्थापत्य कला ताज महल पर आधारित, ऐसा इसे द्वितीय ताजमहल, इसे बी यह बीबी का मकबरा के नाम से प्रसिद्ध है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बीबी का मकबरा कहाँ है? तो औरंगाबाद में बीबी का मकबरा है। ये, और ये फू इसको घटिया मतलब ताजमहल का फूहड़ नकल भी माना जाता है, क्योंकि उतना अच्छा नहीं बना जितना अच्छा ताजमहल बना, उसका मतलब वन फोर्थ भी नहीं बन पाया, ठीक है।
इसे दक्षिण का ताजमहल कहा जाता है। तो दक्षिण का ताजमहल इसको ही कहा जाता है। फूहड़ नकल माना जाता है। ये द्वितीय ताजमहल पर आद मतलब द्वितीय ताजमहल इसको कहा जाता है और इसको रबिया उद-दौलानी का मकबरा भी कहा जाता है, ठीक है। तो यही है वो सब। अब देखिए मॉडर्न हिस्ट्री में आ जाते हैं। करा निम्नलिखित में सबसे बाद में क्या हुआ, करें सबसे बाद में क्या हुआ, तो चलते हैं देखते हैं यहाँ पर। देखिए बंगाल विभाजन कब हुआ, 1905, ये तो सभी जानते होंगे। हड़प नीति कब हुआ, 1848 में डलहौजी, ठीक है, ये कर्जन के कार्यकाल में हुआ, तो ये तो लगभग सबको पता हो। सहायक संधि 1801 में बेले जली, ठीक है, तो सहायक संधि बेले जली कैसे याद करेंगे, जैसे दो लोग हैं, दो एक दूसरे की सहायता कर रहे हैं तो तीसरा क्या होता है, जल जाता है, तो ये यहाँ जली लिखा गया है, तो ऐसे याद रखिएगा सहायक संधि बेले जली के शासनकाल में 1801 ईस्वी में। स्थायी बंदोबस्त 1793 में कॉर्नवालिस के कार्यकाल में, ठीक है, तो कॉर्नवालिस, तो ऐसे ही याद कराए थे हम, हम आपको कि कॉर्न मतलब कॉर्न मतलब कॉर्नफ्लेक्स नहीं आता एक जो भुट्टा वाला आता है, उसको खाने से क्या होता है, अस्थाई एनर्जी मिल जाती है, ठीक है। तो बंगाल विभाजन कर्जन के काल में, हड़प नीति 1848 में डलहौजी के कालकाल में, सहायक संधि 1801 में बेलेजली के कालकाल में, अस्थायी बंदोबस्त 1793 में कॉर्नवालिस के कालकाल में, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो कह रहे हैं सबसे बाद में कौन हुआ था, सबसे बाद में यही हुआ था, तो कौन सा होगा, ये बंगाल का विभाजन, ठीक है। ये भी दिखा देते हैं आपको। आप ज़्यादा ये बॉक्स वाले पर कंसंट्रेट होइए, ठीक है, क्योंकि यहीं से आपका क्वेश्चन पूरा बनने का चांस है। बाल विवाह को नियंत्रित करने में 1872 के सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र निर्धारित की। तो न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित की, कितना निर्धारित की, 14। तो लड़कियों के विवाह की आयु 14 वर्ष और लड़कों के विवाह की उम्र 18 वर्ष निर्धारित की गई नेटिव मैरिज एक्ट 1872 में, ठीक है। इस अधिनियम द्वारा बहुपत्नी प्रथा को भी समाप्त कर दिया गया, तो मतलब जो बहुत पत्नियां रखते हैं। ज्ञातक केशव चंद्र सेन ने बाल विवाह को रोकने का अथक प्रयास किया। तो ये याद रखिएगा किसी लड़कियों का पूछा है तो ये 14 वर्ष होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये यहाँ पर फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे, तो किसको, ये तो सिंपल ही है आपका राजा राम मोहन राय, तो ठीक है। तो यहाँ पर एक मिनट, हाँ, तो राजा राम मोहन राय। अब देखिए इनके बारे में, नव जागरण का अग्रदूत कई बार पूछा गया है, सुधार आंदोलनों के प्रवर्तक, आधुनिक भारत के पिता, नव भारत प्रभात का तारा के नाम से विख्यात है। तो ये चारों हैं, ये इन सबसे भी क्वेश्चन पूछा गया है कि नव प्रभात का तारा किसे कहते हैं, आधुनिक भारत के पिता किसे कहते हैं, सुधार आंदोलनों के प्रवर्तक किसे कहते हैं, नवजागरण का दूत किसे कहते हैं। तो यही राजा राम मोहन राय ही होंगे। राजा राम मोहन 1822 में फारसी भाषा में मिरातुल अखबार प्रकाशित किया। किस भाषा में? मिरातुल अखबार फारसी भाषा में 1822 ईस्वी में। 1821 में बंगाली साप्ताहिक पत्रिका संवाद कौमुदी 1821 में, मतलब एक साल पहले किए थे संवाद कौमुदी। राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत माना जाता है, के नाम से भी जाना जाता है। अब देखते हैं यहाँ पर दलित वर्गों का संघ स्थापित किया गया था। तो दलित वर्गों का संघ किसके द्वारा स्थापित किया गया था? अब यहाँ पर देखते हैं, एक अप्रिस ये अस्पृश्य जाति महार से संबंधित अंबेडकर ने अनुसूचित जाति पर संघ का 1942 में अखिल भारतीय दल के रूप में गठन किया। ठीक है, किसमें? अखिल भारतीय दल के रूप में गठन किया और घोषणा की अनुसूचित जातियां हिंदू धर्म के पूर्ण रूप से त्याग दें। ठीक है, जो अनुसूचित जातियां हैं हिंदू धर्म को पूर्ण रूप से त्याग दें। उन्होंने स्वयं को अपने बहुत से अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म अपना लिया। 1920 में the All India Depressed Class Federation, कब? 1920 में द की की, ठीक है, the All India Depressed Class, ये याद रखिएगा, ये 1920 में the All India Depressed Class की स्थापना की। और 1924 में अंबेडकर ने बहिष्कारणी हितकारिणी सभा, 1924 में अंबेडकर ने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की और 1927 में इन्होंने मराठी में बहिष्कृत भारत नामक पत्रिका का प्रकाशन किया। तो कौन होंगे यहाँ पे? ए वाले होंगे, ठीक है, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। ठीक है, दलित वर्ग का संघ किसने स्थापित किया? ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है, अब यहाँ पर बताइए गुलामगिरी के लेखक कौन थे? तो गुलामगिरी के लेखक कौन थे? तो ये कौन थे? यहाँ पर चलिए, यहाँ चलिए बता देते हैं, फिर वहाँ चलते हैं। ज्योतिबा फूले। अब देखिए, महाराष्ट्र के सर्व सर्वप्रथम ब्राह्मण विरोधी आंदोलन ज्योतिबा फूले ने शुरू किया था। उन्होंने महात्मा की उपाधि इनको दी गई, महात्मा ज्योतिबा फूले बोला जाता है इनको। 1872 में उन्होंने पुस्तक गुलामगिरी लिखी थी और एक अन्य पुस्तक का नाम सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक, सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक है इनकी अन्य पुस्तक। तो गुलामगिरी बार बार पूछा गया है, लेकिन अगर आपसे पूछ ले सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक उनकी एक अन्य पुस्तक का नाम ये है, याद रखिएगा, सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक। इन्होंने 1873 में सत्य शोधक समाज की स्थापना की। अंबेडकर ने बहिष्कृत भारत, गांधी जी ने हरिजन, पेरियार ने तमिल रामायण की रचना की। मतलब यहीं पर दिया होगा ऑप्शन में, ठीक है। तो अंबेडकर अंबेडकर ने बहिष्कृत भारत, गांधी जी ने हरिजन और पेरियार ने तमिल रामायण की रचना की, ठीक है, सच्ची रामायण जिसको कहा जाता है। अब देखिए, टॉमस मुनरो के समय में भू राजस्व से संबंध था, तो टॉमस मुनरो किस, तो टॉमस मुनरो किस था, तो ये था रैयत वाड़। तो ये देखा कहाँ रैयत, ये कहाँ गया जेम्स टॉमस मुनरो, ये देखिए टॉमस मुनरो ने रैयतवाड़ी, ठीक है, रैयतवाड़ी अस्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस था। महलवाड़ी व्यवस्था Hart Mackenzie, Mortimer Bird and James Thomson था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अस्थायी तो सबको पता होगा कॉर्नवालिस। रैयतवाड़ी ये मद्रास के एरिया में चलता था, कर्नल रीड और टॉमस मुनरो। रैयतवाड़ी व्यवस्था में ये था, रैयत माने क्या होता है, किसान होता है। ये जो ये व्यवस्था थी इसमें अंग्रेज डायरेक्ट किसान से अपना वसूल करते थे, जो भी वसूल करना होता था, जितना भी कर लगाया जाता था वहाँ पर, ठीक है। हाँ, अस्थाई में क्या होता था, अस्थाई में होता था एक बीच में मीडिएटर था, उसके थ्रू कर, मतलब वसूल करते थे किसानों से, ठीक है। महलवाड़ी में एक गांव पर पूरा ही बेस होता था कि गांव वाले भी बेस होते हैं देंगे, ठीक है, गांव पर पूरा बना दिया जाता था। तो हार्ट मैकेंजी, मार्टिन बर्ड और जेम्स टॉमसन, ठीक है, ये याद रखिएगा महलवाड़ी में। इसको आंसर भी दिखा देते हैं सी वाला, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भारत में अंग्रेज़ों के समय प्रथम जनगणना हुई थी, तो किसके, भारत में अंग्रेज़ों के समय प्रथम जनगणना। अब देखिए इसमें पूछा नहीं गया कि एक सौ व्यवस्थित, तो ये लॉर्ड मेयो ही होंगे, ठीक है। तो लॉर्ड मेयो के समय में प्रथम जनगणना हुई थी। भारत में प्रथम जनगणना 1872 में, उस समय भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो थे, जबकि नियमित रूप से 10 वर्षीय जनगणना लॉर्ड रिपन के काल में 1881 में चला, जब नियमित रूप से मतलब अच्छे तरीके से। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात तक भारत में 6 जनगणनाएं संपन्न हो चुकी थी, जबकि 2001 की जनगणना में देश की 14वीं जनगणना और 2011 की जनगणना में 15वीं जनगणना, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद भारत में 6 जनगणना संपन्न हो चुकी थी, 2001 की जनगणना में 14वीं और 2011 में 15वीं। स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना, स्वतंत्र भारत की यह सातवीं जनगणना है, 21वीं शताब्दी की दूसरी जनगणना है, मतलब वही जनगणना 2011 के बारे में बता रहे हैं कि जो 2011 की जनगणना है स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है और 21वीं सदी की दूसरी जनगणना, क्योंकि 2001 में भी हुआ था और 2011 में भी हुआ था। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं, अभिनव भारत नामक अंग्रेज विरोधी संगठन की स्थापना किसने की थी? तो अभिनव भारत किसने की थी?
बी डी सावरकर। देखिए यहाँ पर बी डी सावरकर ने 1904 ईस्वी में नासिक में एक क्रांतिकारी गुप्त संगठन मित्र मेला शुरू किया था। किसने? बी डी सावरकर ने, जिसका नाम 1904 में क्या कर दिया गया? अभिनव भारत कर दिया गया। बी डी सावरकर ने यहाँ पर देखते हैं, अभिनव भारत एक नामक क्रांतिकारियों की गुप्त संगठन बनाया। 1905 के बाद अनेक अखबार खुले तौर पर और कुछ नेता छिपे तौर पर क्रांतिकारी संगठन की वकालत करने लगे। मतलब 1905 के बाद कुछ क्रांतिकारी घटनाएं सामने आने लगी। अब देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर कह रहा है कांग्रेस के खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया मुख्यतः किस, मतलब कांग्रेस ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया मुख्यतः किसमें किया था? ठीक है, तो हंस देखते हैं किसमें किया था। सेवर्स की संधि से तुर्की के सुल्तान में समस्त अधिकार छीन लिए गए थे। ठीक है, सेवर्स की संधि से तुर्की के समस्त अधिकार छीन लिए गए। संसार भर के जो मुसलमान थे तुर्की के सुल्तान को अपना खलीफा मानते थे। अंग्रेज सरकार की इस कार्रवाई से सारे मुसलमान जो थे उसमें नफरत की भावना आ गई। इस अवसर पर राष्ट्रहित में लाभ उठाने के लिए कांग्रेस ने मुसलमानों का समर्थन किया। ठीक है, अब देखिए जिससे राष्ट्रीय आंदोलन को बल मिला, जिसके लिए उन्होंने तुर्की के सुल्तान खलीफा को पुनः स्थापना के लिए एक खिलाफत आंदोलन का हिस्सा लिया। ठीक है, तो याद रखिएगा पहला ही वाला होगा, कौन सा? खलीफा की पुनः स्थापना। तो ये देखिए खलीफा का पुनः स्थापना और मुसलमानों की सहानुभूति। ठीक है, खलीफा को हटाने के लिए नहीं, खलीफा तो अंग्रेज ही हटाए थे। ठीक है, तो ये ये आपका ये सही है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक लिखी गई थी। तो इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी ये बताइए। तो इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक किसके द्वारा? सुभाष चंद्र बोस। सिंपल ही क्वेश्चन आया था। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस। तो याद देखते हैं। ठीक है, तो सुभाष चंद्र बोस यहाँ पर 1920 में आईसीएस की परीक्षा में चौथा स्थान प्राप्त करने वाले चितरंजन दास को राजनीतिक गुरु, तो इनके गुरु राजनीतिक कौन थे? चितरंजन दास, जिन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी और 1920 में आईसीएस की परीक्षा में फोर्थ रैंक हासिल किए थे। और सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय आंदोलन पर एक पुस्तक की रचना की, जिसकी पुस्तक जिनका जिस पुस्तक का नाम था इंडियन स्ट्रगल स्ट्रगल। और 1938 और उनतालीस में कांग्रेस से क्रमशः हरिपुर और त्रिपुरी अधिवेशन में अध्यक्ष चुने गए। तो अड़तीस उनतालीस में सॉरी दो बार ये कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्ष चुने गए। उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। 4 जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस में आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। कब? 4 जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस में आज़ाद हिंद फौज का गठन किया तथा 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को सिंगापुर में भारत की अस्थायी सरकार बनाई। ठीक है, तो ये सब याद रखिएगा फैक्ट इनके बारे में। अब देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ तो आंसर बताए थे। हाँ, अब ये वाला बताइए, निम्नलिखित में किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का एकता का दूत कहा था? तो मतलब कौन थे जिन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? तो वो कौन थे? कोकिला को कोई बोला जाता था, सरोजनी नायडू। तो देखते हैं सरोजनी नायडू ही थी, हाँ सरोजनी नायडू ही थी, तो सरोजनी नायडू ही थी, ठीक है। प्रारंभ में मोहम्मद अली जिन्ना ने है राष्ट्रीय एकता का बहुत बल दिया था, कांग्रेस का समर्थन किया था। इन्हीं सभी कार्यों से प्रभावित होकर जो भारत की कोकिला सरोजिनी नायडू ने 1918 में हिंदू मुस्लिम एकता का अग्रदूत कहा था। तो मतलब यहाँ तक तो जिन्ना बहुत सही थे लगभग, लेकिन जब लगभग 1925 के बाद, लगभग 30 के बाद जैसे ये अधिवेशन हो रहा था, 25 के बाद ही लाहौर अधिवेशन में या कराची अधिवेशन में, यहाँ पर जिन्ना वो दूसरी तरफ शिफ्ट हो गए पूरी तरह से, ठीक है। जब तक ये सही था, मतलब ये आप मत कहिएगा कि इन्होंने गलत कहा था, नहीं, इस समय तक जिन्ना बहुत सही थे, ठीक है, 1918 तक, मतलब भारतीयों के लिए, ठीक है, हिंदू मुस्लिम एकता का अग्रदूत कहा गया। किस किसके द्वारा? सरोजिनी नायडू के द्वारा। इनको भारत कोकिला भी बोला जाता था। अब देखिए यहाँ पर हरिपुरा, जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन वर्ष 1938 में बोस की अध्यक्षता में हुआ, वह निम्नलिखित राज्य में स्थित है। मतलब इनका कहने का मतलब है कि जो हरिपुरा है वो किस राज्य में स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है हरिपुरा, ये भी आप याद रखिए, हरिपुरा कहाँ है? गुजरात में, ठीक है। तो एक बार देखते हैं आंसर। सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में 1938 में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन हरिपुरा में हुआ, जो कि गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो अपना आंसर भी देखते हैं, गुजरात में स्थित है। राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में किया गया। तो राष्ट्रीय नियोजन की मतलब समिति का गठन ये भी पूछा गया है कई बार कि किसकी अध्यक्षता में किया गया, जवाहरलाल नेहरू की। इस अधिवेशन में भारत की स्वतंत्रता में रजवाड़ों को भी शामिल किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यंग इंडिया का आरंभ किया था किसने? यंग इंडिया का मतलब कि एक एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का आरंभ किसके द्वारा किया गया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक यंग इंडिया गांधी जी ने शुरुआत किया था, वो भी एक साप्ताहिक पत्रिका थी, ठीक है। और ये एक बस मतलब ये जो यंग इंडिया है ये यहाँ पर एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का प्रकाशन किसने किया था। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है आपका, दो बातें हैं, देखते हैं। मेन चीज़ ये है, पहले मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। देखिए ये यंग इंडिया एक मासिक पत्रिका, मतलब मासिक पत्रिका आता था जो होम रूल लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में होम रूल लीग की स्थापना 1915 में अक्टूबर 1915 में कहाँ पर किया गया था? अमेरिका में किया गया था, लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में होम रूल लीग की स्थापना। वहीं से एक पत्रिका निकाला गया था यंग इंडिया, जो एक मासिक पत्रिका था। एक ये है, और एक महात्मा गांधी गांधी जी ने 1919 में अहमदाबाद से यंग इंडिया का साप्ताहिक पत्रिका का मतलब साप्ताहिक पत्रिका की शुरुआत की थी। तो देखते हैं यहाँ पर क्या कहता है ए वाला होम रूल पार्टी ने। देखिए ये वाला थोड़ा सा यहाँ पर होना चाहिए। देखिए जो देखिए अक्टूबर 1915 में लाला लाजपत राय ने की अध्यक्षता में होम रूल लीग की स्थापना की गई थी। इसके संपादक यंग इंडिया नामक मासिक पत्रिका, और यहाँ पर क्या लिखा है, एक साप्ताहिक पत्रिका, ठीक है। तो ये मतलब मासिक पत्रिका होना चाहिए अगर होम रूल पार्टी वाला, क्योंकि जो साप्ताहिक पत्रिका है वो गांधी जी द्वारा 1919 में अहमदाबाद से गांधी जी द्वारा लाया गया था। तो आप देख लीजिएगा इसमें कौन सा सही है, एक बार पढ़ लीजिएगा पूरा, ठीक है। चलते हैं। और न्यू इंडिया अगर पूछे तो न्यू इंडिया एनी बेसेंट के द्वारा हो लगा लाया गया था, ठीक है। अब देखिए निम्न क्रमवार बताइए, तो ये देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए क्रिप्स मिशन कब आया था? 22 मार्च 1942 में लॉर्ड लिनलिथगो के कार्यकाल में। बेबेल योजना 14 मार्च 1945 में लॉर्ड बेबल के कार्यकाल में। कैबिनेट मिशन कब आया था? उन्नीस चौबीस मार्च उन्नीस सौ तिरालीस को लॉर्ड बेबल के कार्यकाल में, ठीक है। ये भी मतलब बेबेल योजना और कैबिनेट मिशन दोनों लॉर्ड बेबल के का वायसराय के कार्यकाल में आया था। एक पैंतालीस में आया था, एक 24 मार्च 1946 को आया था। ये दोनों डेट याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है। 14 जून 1945 में बेबेल योजना आया था और 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन आया था। माउंटबेटन बहुत इंपॉर्टेंट है, 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना आया था, ठीक है। तो ये मतलब ये सभी इंपॉर्टेंट है, जितना है ये पूरा सब डेट एकदम रट चाहिए, ठीक है। 3 जून, 24 मार्च, 14 जून और 22 मार्च को, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। ये देखिए इसमें बताइए कौन सुमेलित है, मतलब इसमें कह रहे हैं कौन एक सुमेलित है और कौन सुमेलित नहीं है। तो कह रहे हैं ऐलान ए हक, ठीक है, अल हिलाल और तहजीब अखलाक और युगांतर। तो ये किससे मतलब संबंध है? तो युगांतर का प्रकाशन किसने किया था? युगांतर का देख लेते हैं पहले सब यहाँ पर। युगांतर का प्रकाशन किया था वरींद्र घोष ने, ठीक है, वरींद्र घोष ने, ठीक है। तहजीब उल अखलाक है, तो तहजीब उल अखलाक मतलब किसने प्रकाशित किया था? तो ये सर सैयद अहमद का, ये आपका एकदम सही है। अल हिलाल, अल हिलाल कौन कौन थे? तो अल हिलाल थे आपका ये मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे, ठीक है। अल हिलाल मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे, ठीक है। और ऐलान हक, ऐलान ए हक किससे संबंधित? तो ऐलान ए हक इसको मैंने कई बार देखने यहाँ दिया है कि नहीं ऐलान ए हक। सर सैयद अहमद खान ने इस्लाम की कुरीतियों से दूर करना चाहता, उन्होंने अलीगढ़ आंदोलन का नेतृत्व किया। ये दास प्रथा में इस्लाम के विरुद्ध मानते थे। अपने विचारों को प्रचार करने के एक पत्रिका तहजीब अखलाक, सभ्यता और नैतिकता प्रकाशित किया, तो यही इसके बारे में दिया है। अल हिलाल मौलाना आज़ाद के बारे में दिया है और युगांतर बरिंद्र कुमार घोष के बारे में दिया है, ठीक है, ये भी सही है। सैयद सैयद अहमद अंग्रेजी शिक्षा और ब्रिटिश सरकार के सहयोग के पक्ष में थे, ठीक है। तो ये सब दिया है। ऐलान ए हक, इसको देख लीजिएगा कौन इसका ये है, तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं, लेकिन अगर आपको देख लीजिएगा इसके मतलब संपादक कौन थे ऐलान ए हक, ये हम मैंने भी खोजा था लेकिन मिल नहीं रहा था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर देखते हैं निम्नलिखित आंदोलनों को क्रम मतलब क्रमानुसार व्यवस्थित किए, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित कर दीजिए। पहले सविनय था कि खिलाफत था कि असहयोग था या भारत छोड़ो था। तो खिलाफत कब आंदोलन आया था? तो खिलाफत आंदोलन आया था उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में। इसके बाद ये भारत छोड़ो 1942 में आया था। असहयोग आंदोलन 1920 में आया था। सविनय अवज्ञा 1930 में आया था। तो इसमें कौन सा सही होगा देख लीजिएगा एक बार, देखते हैं हम आंसर। खिलाफत आंदोलन 1919 में, ये 20 में, सविनय 1930 में, भारत छोड़ो 1942 में। ये याद रख लीजिए किसके कार्यकाल में, खिलाफत लॉर्ड चेम्सफोर्ड के ये, और ये असहयोग लॉर्ड चेम्सफोर्ड के, दोनों ही लॉर्ड चेम्सफोर्ड के, लॉर्ड इरविन के सविनय अवज्ञा, लॉर्ड लिनलिथगो के भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं लंदन में हुए संपन्न गोलमेज सम्मेलनों में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया ये आपको दें, तो किसने किया था? के टी पाल ने किया था, ठीक है। एक बार आंसर देखते हैं। 12 नवंबर 1930 को 19 जनवरी 1931 तक चले प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भारत की तरफ से एंग्लो इंडियन सदस्य के रूप में के टी पाल शामिल हुए थे। इस सम्मेलन की अध्यक्षता प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड ने की थी। इसका उद्घाटन जॉर्ज पंचम ने किया था, ठीक है। तो याद रखिएगा के टी पाल ने। नेक्स्ट देखते हैं इकतीस नंबर का क्वेश्चन। ये निम्नलिखित किसने डॉक्टर बी राम अंबेडकर पर यह कहकर आक्रमण किया कि अंबेडकर को उदार ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपा गया नेतृत्व प्राप्त हुआ था क्योंकि उनकी सेवाएं राष्ट्रवादी नेताओं को बाधा पहुंचाने के लिए आवश्यक थी। तो बताइए ये किसके द्वारा कहा गया था?
तो ये किसका गया? डॉक्टर बी एस मुंजे के द्वारा कहा गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलते हैं, देखते हैं यहाँ पर क्या कह रहा है। रमजे मैकडोनाल्ड एक सांप्रदायिक पंचायत कम्युनल अवार्ड के तहत दलितों के आरक्षण के मुद्दे का नेतृत्व और पृथक निर्वाचन मंडल आदि की मांग करने तथा सरकार द्वारा उन्हें समर्थन देने के से क्रुद्ध डॉक्टर बी एस मुंजे ने अंबेडकर को कहा कि अंबेडकर को उदार ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपा गया नेतृत्व प्राप्त हुआ है, क्योंकि उनकी सेवाएं राष्ट्रवादी नेताओं को बाधा पहुंचाने के लिए आवश्यक थी। तो वही जो ऊपर लिखा गया वही है। अब यहाँ पर बताइए, ये वाला बताइए कौन सा आपका आंसर सही होगा। ठीक है, इसमें कहा रहा है वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा था? तो किसने रखा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो अच्छा क्वेश्चन है। तो किसने रखा था? खाली खुलजाम ने लिख रखा था। किसने? खाली कुलजाम कुलजमा ने रखा था। ठीक है, इसका नहीं बताए थे ऑप्शन क्या, ये ये कहीं ऑप्शन न बता दिया करें तो यहाँ देख लिया करिए, यहाँ भी होता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, ये मोहम्मद अली जिन्ना की अध्यक्षता में मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन कब? जो 1940 में हुआ था। तो ये पूछता है कि मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन कब हुआ? तो 1940 में लीग ने पाकिस्तान की मांग को स्वीकृति प्रदान की। ज्ञातव्य है पाकिस्तान के शब्द की रचना ऑक्सफोर्ड के विद्यार्थी रहमत अली ने की थी। 23 मार्च 1940 को प्रसिद्ध प्रस्तावना का प्रारूप सिकंदर हयात खान ने बनाया था, उसे फजलुल हक ने प्रस्तुत किया था, फजलुल कुम्मा ने उसका समर्थन किया था। ठीक है, तो ये याद रखिए। अब देखिए यहाँ पर द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी को बम्बई से लंदन जिस पानी के जहाज में गए थे उसका नाम क्या था? तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको पता ही होगा कौन सा नाम था उस का। तो एस एस राजपूताना नाम था। क्या है? एस एस राजपूताना नाम था। सात सितंबर 1931 से लंदन के सेंट जेम्स पैलेस में शुरू हुए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने के लिए गांधी जी एस एस राजपूताना नामक जहाज से गए। वह 12 सितंबर को लंदन पहुंचे। ठीक है, वह कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे। कौन? गांधी जी। गांधी जी के बारे में फ्रैंक मोरिस ने कहा था कि अर्ध नंगे फकीर का ब्रिटिश प्रधानमंत्री से वार्ता हेतु सेंट जेम्स पैलेस की सीढ़ियाँ चढ़ने का दृश्य अपने आप में अनोखा और दिव्य प्रभाव उत्पन्न करने वाला था। ठीक है, सोचिए कहाँ वहाँ पर सूट बूट लोग पहन के बैठे थे और कहाँ पर गांधी जी एक <laughs> मतलब एक सफ़ेद धोती और एक शायद ही ऊपर कुछ था, तो थे, कितने साधारण थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ा रही थी और भारत में रहते हुए मेरी बड़ी महत्वाकांक्षाओं में यह है कि मैं उसकी शांतिपूर्ण मृत्यु में मदद करूं। यह कथन किसका था? तो यह कथन किसका था? कर्जन का था, ठीक है। तो ये 1909 में कहा, कर्जन ने कहा था, 1903 में मद्रास के गवर्नर को लिखा था। जब मैं, जब से मैं भारत में हूँ मेरी नीति यही रही है कि मैं किसी तरह से कांग्रेस को नपुंसक बना दूँ। तो मतलब ये वर्ड आता है ऐसे, ठीक है, ऐसे वर्ड पेपर में दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि ये शब्द किसने कहा था, ठीक है। तो ऐसे शब्द याद रखा करिए, ठीक है। कई बार अभी पी पीसीएस पेपर में उठा के देखिएगा, कई पेपर में पूछा गया। अब देखिए, अब ज्योग्राफी का क्वेश्चन आया है। लगभग कितने क्वेश्चन आए थे? लगभग चौंतीस क्वेश्चन आए थे। देखिए पिछले पहले कितने हिस्ट्री के इम्पोर्टेंट, आज भी हिस्ट्री के इम्पोर्टेंट है, लगभग बीस प्लस क्वेश्चन आ ही जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ज्योग्राफी के क्वेश्चन देखते हैं। ज्योग्राफी के क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर, यहाँ पर दोनों जगह है, तो यहाँ देख लेते हैं। कहना मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ मैदान, बिहार, छोटा नागपुर कह रहे हैं, और यहाँ पर इधर क्या है, महाराष्ट्र वृष्टि छाया प्रदेश में है, और आंध्र प्रदेश मलनाड। तो यहाँ पर जो है ये, क्योंकि मध्य प्रदेश ये छत्तीसगढ़ जो पहले था वो बाद में पहले मध्य प्रदेश का ही भाग था, ठीक है। तो ये पेपर कब बना है? 2000 में, तो वो 2000 के पहले ही बना होगा, ठीक। मतलब जब पेपर, क्योंकि 2000 में छत्तीसगढ़ भी निकल चुका था मध्य प्रदेश से, तो ये भी आपका उसी समय पेपर बना था। तो बिहार, छोटा नागपुर, ठीक है, ये सब सही है। ये आंध्र प्रदेश लिखा गया है मलनाड, मलनाड कर्नाटक पहाड़ी क्षेत्र में है, आंध्र प्रदेश में नहीं है। तो कि मलनाड कर्नाटक पहाड़ी क्षेत्र में है। वर्तमान में मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ निकलकर 9 नवंबर 2023 को नया राज्य बन गया। बिहार से छोटा नागपुर निकलकर झारखंड राज्य में चला गया। झारखंड 15 नवंबर को संसद द्वारा। तो वृष्टि छाया प्रदेश महाराष्ट्र कृषि अनुभूमि क्षेत्र है, ठीक है। तो ये अगर देखा जाए सिर्फ यही सही है, और आज के परिप्रेक्ष्य में तो ये भी गलत है, लेकिन उस परिप्रेक्ष्य में वहाँ पर जब पेपर बन रहा था तो ये भी सही था, ये भी सही था। आज गल हो गया क्योंकि बिहार से झारखंड भी उसी समय 2000 में निकल गया, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ भी निकल गया, ठीक है, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड भी निकल गया। तो आज के लिए देखा जाए तो ये तो यही आपका ये वाला गलत था। मलनाड क्षेत्र कर्नाटक के पहाड़ी क्षेत्र में है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन दे सकते हैं आपके पेपर में कि मलनाड क्षेत्र पहाड़ी क्षेत्र कहाँ है, तो कर्नाटक एरिया में।
हाँ हाँ देखिए ये जैसे पुराना पेपर आप करेंगे तो थोड़ा सा जैसे ज्योग्राफी का हुआ या पॉलिटी का, हिस्ट्री का तो नहीं चेंज होगा, ज्योग्राफी का हुआ, पॉलिटी का हुआ या इकोनॉमिक्स का हुआ, तो कई क्वेश्चन करंट बेस पे हो जाते हैं, तो उसको मैं सोचता हूँ थोड़ा सा जल्दी करवा दूँ, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं इसमें क्या करा है। कब यह भारत का सर्वाधिक संपन्न राज्य, पंजाब के संबंध में कह रहे हैं कि भारत का कह रहे हैं सर्वाधिक संपन्न राज्य है, और कहें इसमें भारत की कुल जनसंख्या अनुसूचित जातियों का अनुपात सर्वाधिक है, इसमें जनसंख्या का प्रतिस्थापन स्तर प्राप्त कर लिया है। तो इसमें कौन सा आपका सही होगा? तो प्रस्थापन स्तर प्राप्त कर लिया, प्रस्थापन रिप्लेसमेंट लेवल पॉपुलेशन, ये तो गड़बड़ है। तो पहले कौन सा सही पूछ रहा है, तो एक और दो इसमें सही है, एक और दो, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं सर्वाधिक संपन्न राज्य सही है, क्योंकि पंजाब के लोग जानते ही हैं कितने मतलब कृषि संपन्न राज्य है। पंजाब एक कृषि प्रधान राज्य है, छियासी परसेंट क्षेत्र कृषि होती है, गेहूं चावल इनका प्रमुख उत्पादक है, ठीक है। दूध के में भारत का, दूध के उपयोग में भारत का स्थान पंजाब उपयोग में, ठीक है, ये नहीं उत्पादन में तो उत्तर प्रदेश है। अनुसूचित जाति की जनसंख्या में भारत में सर्वाधिक पंजाब पंजाब में है, इसके बाद पश्चिम बंगाल में, इसके बाद हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिएगा भारत का सबसे बड़ा अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य है, तो भारत का सबसे अधिक और बड़ा बाढ़ग्रस्त राज्य कौन है? बिहार। बिहार में हमेशा बाढ़ ही आती है। भारत का सबसे बड़ा बिहार है, जिसके कोसी नदी का बहाव है, शोक भी कहा जाता है इसको, ठीक है। असम, पश्चिम बंगाल, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, उड़ीसा इसमें शामिल होते हैं, जहाँ बाढ़ ज़्यादा आता है। असम में ब्रह्मपुत्र नदी से काफ़ी बाढ़ आती है, ठीक है, हर साल। अब यहाँ पर देखते हैं लेटराइट मिट्टियों का प्रधान है। Laterite soil are predominant in, laterite जो मिट्टी है प्रीडोमिनेंट किस में होते हैं, ठीक है, बताइए। तो ये मालाबार तटीय प्रदेश में, ठीक है, मालाबार तटीय प्रदेश मतलब ये, ये आपका प्यारा भारत है, तो इस साइड जो तटीय मालाबार प्रदेश है यहाँ पर लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। क्यों पाई जाती है, इसका उपयोग देखिए। उच्च तापमान, प्रचुर प्रचुर वर्षा, उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्रों और निक्षालन क्रिया अधिक होती है, वहाँ इस मिट्टी की प्रचुरता पाई जाती है। तो जहाँ पर निक्षालन की क्रिया होगी ज़्यादा, वहाँ पर इस मिट्टी का ज़्यादा होगा। निक्षालन के कारण ह्यूमस, नाइट्रोजन, पोटास की मात्रा काफ़ी कम पाई जाती है, क्योंकि निक्षालन से ये सब बाहर मतलब क्यों यहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है इसीलिए निक्षालन होता है, जो जिससे ह्यूमस बह के चले जाते हैं। जबकि आयरन तथा फास्फोरस की अधिकता होती है। मिट्टी काजू, चाय, कहवा खेती के लिए उपयुक्त है। देखिए चाय वो कर्नाटक में, कहवा कर्नाटक में, ठीक है, ये इतना और इसी मतलब इसी यहाँ स्थान पर पाया जाता है। यहाँ मालाबार तटीय प्रदेश, महाराष्ट्र, पूर्वी पश्चिमी घाट, कर्नाटक, असम, मेघालय में पाई जाती है, ठीक है। तो यह तो मेघालय, असम में भी काफ़ी, असम मेघालय में भी काफ़ी बारिश होती है, ठीक है, गारो खासी जयंतिया पहाड़ी पे, तो इसीलिए वहाँ पर भी जब काफ़ी बारिश हो तो वहाँ भी निच्छालन ये लेटराइट मिट्टियाँ पाई जाती हैं, ठीक है, वहाँ भी चाय वो होती है, तो चाय के लिए बहुत प्रधान होती है लेटराइट मिट्टी। तुलबुल परियोजना का संबंध किस नदी किससे संबंध है? करें तुलबुल जो परियोजना है इसका संबंध किससे है? तो तुलबुल परियोजना का संबंध झेलम नदी से है, ठीक है, याद रखिए तुलबुल परियोजना सिंधु की सहायक झेलम नदी पर बना है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और यहाँ पर ब्यास परियोजना ब्यास और सतलुज नदी के संबंध हरिके नामक स्थान पर निर्मित है, यह पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, ठीक है। और कौन सा है, बस यही इतना याद रखिए बस। तुलबुल परियोजना कितना झेलम नदी पर है। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ का रहा है भारत के निम्नलिखित राज्यों में कुल विद्युत उत्पादन अवरोही क्रम में। देखिए अब यहाँ भी आपका जो ये है ये पुराना डाटा है, ठीक है, तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो वर्तमान में हम ये पुराना डाटा नहीं लेंगे, वर्तमान की बात करते हैं। वर्तमान में देखते हैं यहाँ दिया है कि नहीं दिया होगा वर्तमान का, ठीक है। हाँ देखिए वर्तमान में कुल विद्युत उत्पादन में महाराष्ट्र प्रथम, गुजरात द्वितीय, उत्तर प्रदेश तृतीय और तमिलनाडु चौथे स्थान पे है। तो उत्पादन में बिजली कौन उत्पन्न कर रहा है? पहले महाराष्ट्र है, दूसरा गुजरात है, तीसरा उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, ठीक है, ये याद रख लीजिए बस, और कुछ मत याद करिए। अब यहाँ पर देखते क्या दिया गया था, निम्नलिखित किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई है? तो यहाँ भी हो सकता है चेंज हुआ हो डाटा। अब देखिए ये देखिए दिया रहता है प्रश्नगत, मतलब पिछले प्रश्न में वहाँ पर, लेकिन वर्तमान की अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय राजमार्गों के मामले में महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर है, ठीक है, जो अभी के स्थान पर है, तो महाराष्ट्र याद रखेंगे। यहाँ महाराष्ट्र दिया ही नहीं है तो इसको मत पढ़िएगा, ठीक है, नहीं तो आपका पुराने ही डाटा में चले जाएंगे, मतलब ये मत पढ़िएगा, ठीक है। अब देखिए विश्व का भूगोल, ठीक है, वर्ल्ड जियोग्राफी, यहाँ पर ज़्यादा चेंज नहीं होता है। अंतरिक्ष यान मैगलन किस ग्रह पर भेजा गया था? ठीक है, तो जो अंतरिक्ष यान मैगलन है वो किस ग्रह पर भेजा गया था? तो ये मंगल ग्रह पर भेजा था। तो ये भी उस समय का ही क्वेश्चन है। मंगल की सतह पर लाल होने के कारण इसे लाल ग्रह कहते हैं। इस ग्रह के वायुमंडल में अत्यंत विरल, यह पृथ्वी के अलावा एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन की संभावना व्यक्त की जाती है। इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। तो मंगल के दो उपग्रह कौन हैं? फोबोस और डीमोस। इस पर संयुक्त राज्य अमेरिका ने अंतरिक्ष यान मैगलन को भेजा था। फरवरी 2021 में यूएस का परसिवरेंस रोवर मंगल ग्रह पर उतरा था। तो ये वाला थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, ये याद रख लीजिएगा।
किस, किसमें पृथ्वी के अलावा अन्य जीवन की संभावना है, क्योंकि वहाँ पर्यावरण जीवन के लिए अनुकूल है। मतलब पृथ्वी के अलावा कहीं और पे जीवन की बात कर रहा है तो वो कहाँ पर है, ठीक है। तो अभी जिसके बारे में पढ़ रहे हैं वही है, जो दूसरा चेंज नहीं है, ये मंगल ग्रह है, ठीक है। पृथ्वी के अलावा मंगल ग्रह पर जीवन की संभावना है, क्योंकि मंगल ग्रह सूर्य से दूरी बाईस दशमलव सात नौ करोड़ किलोमीटर, इसका विषुवत रेखीय व्यास कितना है छः हज़ार सात सौ इकसठ मीटर। सूर्य के चारों ओर चक्कर छः सौ छियासी दशमलव नौ दिन में लगाता है, मतलब हमारा तीन सौ पैंसठ दिन होता है यहाँ पर, उसका दोगुना मान लीजिए। मंगल पर पृथ्वी की भांति ऋतु परिवर्तन होता है, ऐसा इसलिए क्योंकि पृथ्वी की तरह यह अपनी धुरी पर झुका हुआ है, जैसे साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ ना, तो ऐसे ये भी झुका हुआ है। इसकी सतह लाल होने के कारण से लाल ग्रह कहते हैं। इसके दो उपग्रह हैं, वही जो बताए थे फोबोस डिमोस। अब देखिए यहाँ पर 44 नंबर का क्वेश्चन, तो 44 नंबर का क्वेश्चन करिए, फिर देखते हैं, हम तो बता ही रहे हैं कौन सा आपका सही है। करें ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया अधीन क्षेत्र कौन सा देश है ऑस्ट्रेलिया, तो क्रिसमस द्वीप इसके अधीन है। डेनमार्क, डेनमार्क के अधीन कौन सा है सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला ग्रीनलैंड। फ्रांस के अधीन कौन है, फ्रांस के अधीन मार्टिनिक, मार्टिनिक फ्रांस के अधीन है। स्पेन सांता क्रूज, ठीक है, तो देखते हैं यहाँ भी, ठीक है, स्पेन दिया गया है, यूएसए दिया गया है, यहाँ पर स्पेन दिया गया है, देश है, यहाँ स्पेन दिया गया है और यहाँ यूएसए दिया गया है, ठीक है। तो सांता क्रूज, तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ स्पेन सांता क्रूज, तो देखिए यहाँ पर जो अगर आप देखेंगे तो स्पेन में भी सांता क्रूज नामक स्थान है और जो यहाँ यूएसए लिखा गया है यहाँ पर भी सांता क्रूज, ये कैलिफोर्निया जो आपका स्टेट है अमेरिका का, वहाँ पर भी एक सांता क्रूज नामक स्थान है, ठीक है। तो याद रखिएगा कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है, मतलब ये आप कह सकते हैं जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया है वहीं पर ही है, ठीक है। ये तो स्पेन में भी है, यहाँ पर भी है, बोलिविया में भी है, कई जगह सांता क्रूज स्थान है, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही मान लीजिए, ठीक है। तो इसमें आप लगाएंगे क्या, मतलब आपके आयोग ने लगाया ही होगा क्या, कुछ तो लगाया होगा। तो ए का चौथा, तो ए का चौथा एक ही जगह लगा है बस। और डेनमार्क का दूसरा, इसका डी का देखते हैं, डी का दूसरा, तो सांता क्रूज स्पेन में सांता क्रूज है, तो स्पेन में भी है और यूएसए में। चलते नहीं देखते हैं।
अब देखिए यहाँ पर देखते हैं कौन सा आपका सही है, पढ़िए और बताइए। ये देखिए थोड़ा सा छिपाई देते हैं। पृथ्वी के उत्तरी सिरे पे ध्रुव, उत्तरी सिरे को उत्तरी ध्रुव और 45 अंश की लंबाई विषुवत रेखा पर आधी होती है। पृथ्वी का अक्ष समांतरता है। अब सौर पृथ्वी के परिभ्रमण की गति तीव्र होती है। तो इसमें कौन सा आपका सही है? तो पहला पृथ्वी के उत्तरी पृथ्वी के अक्ष के उत्तरी सिरों को उत्तरी ध्रुव, तो सिंपल ये 45 अंश की अच्छाई विषुवत रेखा की आधी होती है, तो ये भी सही है। तो ठीक है, तो विषुवत रेखा रेखा की आधी होती है क्योंकि नब्बे पूरा होता है, आधा पूरा, ठीक है। तो ये एक और दो, ठीक है। अब देखिए अपसौर और उपसौर के बारे में। अपसौर क्या होता है? तीन जनवरी को पृथ्वी के परिभ्रमण की गति तीव्र नहीं होती है। और उपसौर क्या है? ये चार जुलाई को होती है, पृथ्वी के परिभ्रमण की गति तीव्र होती है, ठीक है। तो चार जुलाई पृथ्वी के जो परिभ्रमण करती है, वो जो परिभ्रमण मतलब जो चारों ओर गति करती है, उसकी गति तीव्र तीव्र होती है चार जुलाई को। और उपसौर की इसकी गति तीव्र नहीं होती, परिभ्रमण की गति, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, परिभ्रमण गति मतलब चारों ओर जो चक्कर लगाती है, मतलब ये सोलो चार जुलाई को, मतलब चार जुलाई को तेज होती है और ये तीन जुलाई को स्लो होती है। कौन सा देशांतर यामोत्तर के साथ साथ ग्लोब बृहत का निर्माण करता है? ठीक है, तो ग्लोब पर बृहत वृत्त का निर्माण कौन सा करता है? बृहत वृत्त का निर्माण तो ये 180, ठीक है, 180 करता है। तो यहाँ पर देखते हैं 180 देशांतर जीरो देशांतर के साथ मिलाने पर बृहद वृत्त का निर्माण करता है। जीरो देशांतर रेखा 180 देशांतर के साथ मिलकर पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटते हैं, मतलब एक सौ जीरो ये और पीछे 180, ठीक है। तो ये दोनों मिलकर दो बराबर भागों में बांटते हैं। जीरो अक्षांश विषुवत रेखा वृत्त बृहत वृत्त है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखते हैं, पश्चिम की ओर यात्रा करने वाले एक जहाज के कैप्टन ने 90 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर स्थानीय समय 10 बजे सोमवार लिखा। यदि उसके जहाज की गति वही रहे तो पृथ्वी की घूर्णन की घूर्णन की है तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर वह निम्न किस स्थानीय समय और दिनों को प्राप्त करेगा। तो देखिए इसमें बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है, ठीक है। कितना है, 10 बजे की बोल रहा है बात, ठीक है। तो ये कह रहा है दस बजे की, ठीक है, दस बजे सोमवार है, तो कितने बजे? देखिए यहाँ पर एक देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को चार मिनट का समय लगता है। अब देखिए पश्चिम की ओर यात्रा करने में एक जहाज का कैप्टन नब्बे डिग्री पश्चिमी देशांतर का स्थानीय समय दस बजे सोमवार लिखा है। क्योंकि जहाज की गति और पृथ्वी की गति समान है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर वह दस बजे सोमवार को स्थानीय प्राप्त होगा, ठीक है। तो वो यही वाला आपका होगा आंसर, ठीक है, बी वाला।
अब देखिए निम्नलिखित कौन सा संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है? तो पोतवाहक मतलब संसार में सबसे ज़्यादा मतलब आवागमन कह रहे हैं कहाँ पर होता है, तो ये स्वेज नहर में होता है, ठीक है। तो स्वेज नहर है, ये याद रखिएगा। कील नहर कहाँ है? तो कील नहर पश्चिमी जर्मनी को उत्तरी सागर के बाल्टिक सागर से जोड़ती है। तो जर्मनी में उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ने वाली कील नहर है। पनामा नहर यह पनामा स्थलखंड को काटकर बनाई गई है, जैसे स्वेज नहर वैसे ये भी है, जो प्रशांत महासागर को कैरेबियन सागर से जोड़ती है। सू कहाँ नहर कहाँ है? यह उत्तरी अमेरिका को उसकी सुपीरियर झील को हुरून से जोड़ती है, ठीक है। तो सुपीरियर झील को हुरून झील से जोड़ती है। कौन सी? सू नहर, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। सू नहर किसको जोड़ती है? सुपीरियर झील को हुरून झील से। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सी धारा दक्षिण अटलांटिक महासागर की धाराओं को एक पूर्ण वृत्त के रूप में योगदान नहीं देती है? तो ये कनारी के, क्योंकि दक्षिण अटलांटिक महासागर मतलब जो एस आकार में ऐसे बना है आपका अटलांटिक महासागर, मतलब इधर अफ्रीका हो गया, ठीक है, और इधर दक्षिण अमेरिका हो गया, ठीक है, ये बना। अब यहाँ पर ये इसकी बात कर रहा है, यहाँ नीचे की बात कर रहा है, ना कि ऊपर। तो ये ऊपर कनारी धारा चलती है जो कि ठंडी धारा है, और नीचे की बात कर रहा है तो ये कनारी धारा इसमें नहीं है। यहाँ पर कौन कौन सी धारा है? बेंगुला धारा है, दक्षिण विषुवतीय धारा है, ब्राज़ील धारा है, पश्चिमी प्रवण धारा, ये चारों मिलकर अटलांटिक महासागर में एक पूर्ण वृत्त का निर्माण कर देती हैं। तो ये कनारी धारा एक ठंडी जल धारा है जो उत्तरी अफ्रीका के पश्चिमी महासागर छोर पर कनारी द्वीप में बहती है, या उत्तरी अटलांटिक महासागर से संबंधित है। तो नहीं ठीक, कनारी जो यहाँ से उत्तरी अटलांटिक सागर से, यहाँ से नहीं, और यहाँ दक्षिणी दिया गया है, तो ऐसे ही याद रख लीजिए। अब देखिए निम्नलिखित लवणों में सागरीय जल लवणता में किसका अधिकतम योगदान है? मतलब इसमें किसका अधिकतम सागरीय जल लवणता में करें किसका अधिकतम योगदान होता है? तो सोडियम क्लोराइड का सबसे ज़्यादा योगदान होता है। कहाँ है सोडियम क्लोराइड? तो हाँ ये देखिए यहीं पर है, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड चलते हैं। इसके बाद देख लीजिए मैग्नीशियम क्लोराइड का, मैग्नीशियम सल्फेट का, कैल्शियम सल्फेट का, सबसे ज़्यादा ये सोडियम क्लोराइड का। यहाँ पर देखते हैं, कह रहे हैं अग्रणी उत्पादक और पदार्थ, तो ये भी हो सकता है पुराना डाटा हो, अभी नया डाटा देख लेते हैं। चीन लौह अयस्क में और कोयला में वो सबसे ज़्यादा उत्पादक अभी भी, अभी ये नया डाटा है, ठीक है। भारत दूध में, सऊदी अरब पेट्रोलियम में, थाईलैंड प्राकृतिक रबर में, तो ये याद रख लीजिएगा, इससे मत, ठीक है।
अब यहाँ देखिए कौन सा सही है, कह रहे हैं ये इसमें कह रहे हैं विश्व चीन विश्व में तंबाकू का बृहत्तम उत्पादक है। कह रहे हैं चीन विश्व में तंबाकू का बृहत्तम उत्पादक है और भारत विश्व में ज्वार का ज्वार का बृहत्तम उत्पादक है। ब्राज़ील विश्व में सोयाबीन का, इटली में, अभी देखिए उस समय का भी ये क्वेश्चन रहा होगा, तो इस भी ये भी करंट बेस्ड क्वेश्चन है। तो ये इसमें देखते हैं वर्तमान में तंबाकू का बृहत्तम उत्पादक चीन है, ये याद रखिए। जबकि सोयाबीन ब्राज़ील का है, ज्वार का बृहत्तम उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका है। तो ज्वार का कौन सा है? यूएसए है। कच्चे रेशम का अग्रणी उत्पादक देश चीन है, जापान, फ्रांस, भारत है, ठीक है। तो यहाँ पर ये यहीं से याद करिए, इधर मत याद करिएगा, ठीक है, यहीं से। देखिए यहाँ पर जनसंख्या और नगरीकरण के देख लेते हैं, इसमें कौन सा आपका सही है। कह रहे हैं नगरीकरण औद्योगिकरण का अनुसरण करता है, विकासशील देशों में नगरीकरण स्वयं में आंदोलन है। तो कह रहे हैं कौन सा सही है? तो विकासशील देशों में नगरीकरण स्वयं में आंदोलन है, नहीं, दोनों सही है, मतलब दोनों तो सही है लेकिन इसका व्याख्या नहीं करें। नगरीकरण औद्योगिकरण से है यहाँ पर, और विकासशील नगरीकरण स्वयं में आंदोलन, तो दोनों तो सही है लेकिन व्याख्या नहीं, तो यहाँ बी वाला सही होगा। एक बार देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चौवन नंबर का देखते हैं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में भारत ने पूर्व जनसंख्या वृद्धि का अनुभव किया। उन इक्यावन से भारत ने पूर्व जनसंख्या का अनुभव किया। दूसरा क्या, भारत में जननांकीय इतिहास में उन्नीस सौ इक्यावन को जननांकीय विभाजन कहा जाता है। तो जननांकीय विभाजन उन्नीस सौ इक्यावन को नहीं कहा जाता है। यहाँ पर देखते हैं उन वर्ष 1921 को भारत की जन इतिहास में जननांकीय विभाजन वर्ष माना जाता है। तो उन्नीस सौ इक्कीस याद रखिएगा, इक्यानवे नहीं, तो ये तो गलती हो गया क्योंकि इस वर्ष भारत की जनसंख्या में वृद्धि होने की अपेक्षा कमी आई थी, ठीक है। तो दशकीय वृद्धि दर 2011 के अनुसार सत्रह दशमलव सात, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। कितना है? सत्रह दशमलव सात। ये पुराना डाटा है लेकिन वृद्धि दर हो सकता है पूछ ले, क्योंकि पूछ सकता है वृद्धि दर कितना हुई थी। तो इकहत्तर में वृद्धि दर जो हुई थी सबसे ज़्यादा हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में चौबीस दशमलव आठ जीरो, ठीक है। इतना तो मुझे लगता है कहीं नहीं हुई थी, ठीक है, क्योंकि अगर ग्यारह का भी देख लेते हैं तो सत्तर दशमलव सात हुई है, उन्नीस सौ इकहत्तर में देखते हैं तो चौबीस दशमलव आठ जीरो जो कि सबसे ज़्यादा हुई थी इकहत्तर में, ठीक है। तो चलते हैं, अब ये एक करोड़ इक्कीस लाख दिया है, पुराना है, अभी एक करोड़ चालीस लाख लगभग हो गया है, ठीक है।
भारत में नगरीय जनसंख्या संयुक्त राज्य अमेरिका से अधिक है। संयुक्त राज्य अमेरिका का नगरीकरण स्तर भारत से उच्चतर है। मतलब इसको बताए नहीं कौन सा होगा, ये ये वाला। इसमें आपका पहला वाला तो गलत ही था, तो इसमें कौन सा ए, मतलब ए वाला सही है, आर वाला गलत ही है। यहाँ उन्नीस सौ इक्कीस होना चाहिए, ठीक है, और उन्नीस सौ पूर्व जनसंख्या वृद्धि का अनुभव किया था, तो ये भी सही है, ये पहला वाला सही है, ये वाला गलत था, ठीक है। अब देखते हैं, यहाँ पर देखते हैं कौन सा सही है, थोड़ा सा ये ये कौन सा इसमें ये वाला कौन सा सही है। तो 2011 की जनगणना हमको देख, 2001 की जनगणना हमको देखना नहीं है, ठीक है। तो इसमें देखना किसकी है, अब संयुक्त राज्य अमेरिका का करें नगरीकरण स्तर, तो दोनों सही है, आखिरी स्तर भारत से उच्चतर है, तो ये तो सही है। और भारत की नगरीय जनसंख्या संयुक्त राज्य अमेरिका से अधिक है, तो हाँ भारत का नगरीय जनसंख्या, क्योंकि भारत में जनसंख्या ही ज़्यादा है, परसेंट अगर पूछता उस पर तो गलत होता, लेकिन जनसंख्या की बात कर रहा है तो हमारे यहाँ जनसंख्या ही उतना ज़्यादा, वहाँ पर जनसंख्या कितना लगभग पैंतीस करोड़ के आसपास ही है, हमारे यहाँ एक सौ इक्कीस करोड़ है, तो वैसे भी हमारे यहाँ ज़्यादा ही हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये व्याख्या नहीं दी, यहाँ पर बी वाला आंसर होगा, ठीक है। और देखिए देखिए जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका की कुल जनसंख्या अट्ठाईस दशमलव एक चार करोड़ से अधिक था और भारत में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर इतना है, तो ये और भारत की कुल नगरीय जनसंख्या अट्ठाईस दशमलव पाँच तीन करोड़, ठीक है। तो हमारे यहाँ नगरीय कुल नगरीय जनसंख्या अट्ठाईस दशमलव पाँच करोड़ है और संयुक्त राज्य की कुल जनसंख्या ही अट्ठाईस दशमलव एक चार करोड़ दिया है, ठीक है। पहले इतना था, अब तो ज़्यादा हो गया होगा, अब तो पैंतीस के पार हो गया होगा। अब देखिए ये भी उसी जनसंख्या से रिलेटेड क्वेश्चन है। जनसंख्या का आकार रचना सामाजिक परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है। उस व्यावसायिक समूह की प्रजननता जिसमें पत्नियां अधिक लाभकारी पेशों में लगी हैं कम होती हैं, तुलना में उसी आर्थिक वर्ग में ऐसा जहां ऐसा नहीं है, ठीक है। देखिए थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बनाए हैं, ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाते हैं, ठीक है। तो इसमें कौन सा सही होगा, ये पहला वाला सही होगा, ठीक है, दोनों ही सही होगा, ओ बे बोथ ए और दो। तो ये देख लीजिए, पढ़ लीजिएगा, मतलब ये ऐसे ही दिया गया है, इसमें कुछ फैक्ट नहीं है, सिर्फ थ्योरी है, पढ़ लीजिए। अब देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना, तो ये भी अब आपका बेकार है। जनघनत्व के आधार पर सही अवरोही क्रम क्या है, उन्नीस सौ इक्यानवे का। अभी तो इसके बारे में हम नहीं पढ़ेंगे, दो हज़ार ग्यारह इसको छोड़ते हैं, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना को। तो पश्चिम बंगाल की एक हज़ार अट्ठाईस है, तमिलनाडु की इतना है, महाराष्ट्र कितना है, आंध्र प्रदेश कितना है, तो ठीक है। जनघनत्व वर्तमान में सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य बिहार है, ग्यारह जीरो छः, ठीक है।
ये तो जो ऑप्शन में दिया था उसका है, और लेकिन अगर पूरा देखा जाए तो एक हज़ार एक सौ छः किसका है? बिहार का। भारत में तीन सर्वाधिक नगरीकृत राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो मतलब तीन सर्वाधिक नगरीकृत राज्य, ठीक है। तो उस समय का देखिए, अभी इस समय का देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु, फिर महाराष्ट्र, फिर गुजरात, फिर कर्नाटक नगरीकृत हैं। तो ये याद रखिएगा कि अभी जो प्रेजेंट टाइम में है तो प्रेजेंट टाइम में पहले नंबर पे तमिलनाडु, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पे गुजरात हो जाएगा और चौथे नंबर पे कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ठीक है, और ये पूरा न न याद करिएगा। अब देखिए यहाँ पर भारत के बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद राज्य है। तो जो कह रहे हैं बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद राज्य है, सबसे घना कौन है? बिहार ही है। तो बीमार बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश है, ठीक है। फिर 2011 की जनगणना राज्य घनत्व बिहार सबसे ज़्यादा है। दो 2011 की जनगणना के अनुसार डेंसिटी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो बिहार में, फिर उत्तर प्रदेश में, फिर मध्य प्रदेश में, फिर राजस्थान में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा जल्दी चलेंगे क्योंकि ज़्यादा ही समय हो जाएगा आज, ठीक है। भारत में जनसंख्या की वृद्धि दर उच्चतम है, तो ये भी पुराना ही डाटा है, मतलब है, ठीक है। तो ये सब हटाइए, बहुत ज़्यादा डाटा आ रहा पुराना, ये भी पुराना 2000, मतलब इसमें क्या क्वेश्चन पूछा गया था ये भी देख लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे जन, ये हटाइए, जन जनसंख्या उच्चतम वृद्धि दर है हुई, तो 2011 के देख लेते हैं। देखिए 2011 में दशकीय वृद्धि दर अरुणाचल प्रदेश इतना था, उत्तर प्रदेश बीस दशमलव दो तीन, त्रिपुरा चौदह दशमलव आठ चार, नागालैंड जीरो दशमलव, नागालैंड में माइनस में चला गया था जीरो दशमलव पाँच आठ। तो यही पूछा जाता है कहाँ माइनस में जनसंख्या वृद्धि दर, तो ये जितने भी दिए हैं ऑप्शन में ये देख लीजिएगा, ठीक है। अब संसार का उच्च न्यूनतम प्रजनन दर किसका है, तो जो उस समय का जो डाटा हुआ था प्रश्नगत उसमें, तो जो वर्ल्ड पॉपुलेशन 2019 का डाटा है वो दक्षिण अफ्रीका में 2.4 है, ठीक है। तो मुझे लगता है दक्षिण अफ्रीका कह सकते हैं या आप साउथ कोरिया भी कह सकते हैं। साउथ कोरिया में भी बहुत कम जनसंख्या वृद्धि दर, सॉरी दक्षिण अफ्रीका में उच्चतम है, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका में 2.4 उच्चतम है, लेकिन निम्नतम, अच्छा वही कह सोच रहा था मैं साउथ कोरिया क्यों नहीं है, अच्छा है नीचे, ठीक है। तो साउथ कोरिया, साउथ कोरिया में 1.2 है, ठीक है। तो ये अच्छा निम्न, ये उच्चतम है, उच्चतम यहाँ पर है, तो ये दक्षिण 2.4 और निम्नतम साउथ कोरिया, ठीक है, सही है।
अब देखिए भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था, अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन कैसे। भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में कौन सा वर्ग भिन्न है? ठीक है, तो अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह का संबंध मूल अधिकारों के तहत समता के अधिकार के अंतर्गत आता है, जबकि उन्नीस का संबंध स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है। तो ये वाला ये डी। अब देखिए यहाँ पर इसके अतिरिक्त अनुच्छेद चौदह के तहत प्रदत्त विधि समता समक्ष समता विधियों का समान संरक्षण अधिकार भी सभी व्यक्तियों, भारतीय और विदेशियों को प्राप्त है, जबकि पंद्रह, सोलह और उन्नीस केवल भारतीयों को ही प्राप्त अतः प्रश्न दो विकल्प सही हो सकते हैं, ए और डी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो दोनों ही सही हो सकते हैं। अगर ये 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 अगर ये देखा जाए तो ये तो हम मुझे लगता है यहाँ पर डी वाला ज़्यादा सही होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि पंद्रह, सोलह, उन्नीस एक तरफ हो जाएगा, चौदह और पंद्रह, सोलह एक तरफ, उन्नीस अलग हो जाएगा। ये स्वतंत्रता से रिलेटेड बात करता है और ये तीनों ए, बी और सी ये तो समता से रिलेटेड बात करते हैं। इसका मतलब ये मत समझिएगा कि ए भी होगा डी, मतलब ए एंड डी, मतलब ए भी होगा ये भी होगा, नहीं। यहाँ पर जो चौदह है और पंद्रह है और सोलह एक तरफ जाएंगे अगर, ठीक है, तब फिर डी वाला हो जाएगा। अगर ये देखा जाएगा कि पंद्रह, सोलह, उन्नीस एक तरफ जाएंगे फिर ए वाला हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे है, तो इसमें दो हो सकते हैं, जैसा भी आप लगा के चलिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, शुद्ध अथवा पुनः चक्रित प्लास्टिक की ढोले वाले थैलियों और डिब्बों का निर्माण का प्रयोग संबंधी कानूनों की केंद्र सरकार ने जो अधिसूचना हाल ही में जारी की थी, मतलब ये उस समय का है। ठीक है, तो इस समय का भी ये है, ये भी आपका करंट का ही है। अंतर्राज्यीय परिषदों का निर्माण का स्रोत है, मतलब अंतर्राज्यीय जो परिषद है उनका निर्माण का स्रोत क्या है, तो क्या है उनका संसदीय का संवैधानिक होना चाहिए, क्योंकि इनका भी एक कानून है दो सौ तिरालीस शायद है, नहीं दो सौ तिरसठ है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ तिरसठ केंद्र और राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है। इसके संबंध में राष्ट्रपति को सार्वजनिक हित में ऐसी परिषद का गठन करने की शक्ति दी गई है और राष्ट्रपति के ही परिषद के कार्यों, संगठन और प्रक्रिया का निर्धारण करता है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, एक संवैधानिक संगठन है। ठीक है, इसका एक आर्टिकल होता है, आर्टिकल दो सौ तिरसठ। यहाँ भी क्वेश्चन था क्या, क्षेत्रीय परिषद का सृजन हुआ, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जोनल काउंसिल। ठीक है, इसका जो हुआ किसके द्वारा, ये भी संसदीय कानून के द्वारा हुआ है, तो बी वाला इसका आंसर होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा राज्य के क्षेत्र को पांच क्षेत्रों में बांटा गया। ये क्षेत्र सामान्य हित के विषय पर सलाह के लिए क्षेत्रीय परिषद बनाई गई हैं। ये पांच क्षेत्रीय परिषद इस प्रकार हैं, जैसे आपका ये एक उत्तरी है, एक दक्षिणी क्षेत्रीय है, एक पूर्वी है, एक पश्चिमी है और एक पूर्वोत्तर है, ठीक है, एक पूर्वोत्तर है परिषद भी है, ठीक है। जो पूर्वोत्तर परिषद उन्नीस सौ इकहत्तर के अधीन, तो पूर्वोत्तर जो परिषद है वो बाद में बनाया गया उन्नीस सौ इकहत्तर के अधीन। इसके पदेन अध्यक्ष गृह मंत्री होता है, ठीक है। तो इसका जो क्षेत्रीय परिषद है इसका पदेन अध्यक्ष गृह मंत्री होता है। प्रत्येक क्षेत्रीय परिषद में उस क्षेत्र या राज्य का मुख्यमंत्री, दो मंत्री और संघ राज्य का प्रशासक शामिल होता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा यही इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, गृह मंत्री होता है। अब देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो धन विधेयक को किसके अंतर्गत परिभाषित किया गया है? तो ये भी तो सिंपल ही क्वेश्चन है, तो ये एक सौ दस, ठीक है, एक सौ दस के, बस यही सब है, देख लीजिएगा। अब देखिए, पार्लियामेंट में दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में निर्मित कानून के अनुसार नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु है, तो बताइए कितनी आयु कर दिया गया? तो नागरिक के वयस्क होने की अट्ठारह वर्ष आयु कर दिया गया था। पार्लियामेंट द्वारा उन्नीस सौ नवासी में निर्मित कानून के अनुसार एक वयस्क नागरिक की आयु इक्कीस वर्ष घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दिया गया। तो अभी जो आप इलेक्शन देखे होंगे, जब इलेक्शन आप जब यूट्यूब पे देखे होंगे तो एक प्रचार आता होगा, ठीक है, एक लड़की बोलती हो बोलती रही होगी, आप ऐड देखते होंगे कि उसने अपने पापा से कह रहा था कि कांग्रेस ने हमको वोट देने के लिए बनाया है, बताया है कि ये मेरा पहला तो वोट है, ठीक है। तो वो ठीक है, जो ऐड वोट देखा करिए उससे कुछ सीख लिया करिए, ठीक है। इसी समय हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में अट्ठारह वर्ष कर दिया गया था, पहले इक्कीस था अब अट्ठारह वर्ष। अब देखिए, किस राज्य में लोकसभा की अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण नहीं है? तो ये तीनों में नहीं है। अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्य वैसे हैं जहां पर नहीं है, तो पांचों राज्य देख लेते हैं। ये तो तीनों है ही हैं, ये अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मेघालय, एक नागालैंड भी है, ठीक है। तो डी वाला यहाँ पर सही होगा, नागालैंड भी है। हाँ देखिए, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, जम्मू कश्मीर, सिक्किम और नागालैंड, दो और याद रख लीजिएगा, सिक्किम और नागालैंड। ये अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, ना इन पांच राज्यों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जाति के लिए कोई आरक्षित सीट नहीं है। केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दमन दीव और पुडुचेरी में भी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए कोई सीट नहीं है, ठीक है। तो ये यूटी है, ठीक है। वैसे जम्मू कश्मीर भी यूटी है, हाँ, ठीक है, अगर बात करें तो वहाँ पर, लेकिन ऑप्शन में जो दिया था उसके हिसाब से देखते हैं यहाँ पर, ठीक है।
प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो ये कौन थे? तो जो मतलब जिन्हें तो पहले ही स्पीकर थे, इन्हीं के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पहली बार 18 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन में भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष गणेश वासुदेव वालंकर के विरुद्ध उन्हें हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, लेकिन प्रस्ताव पारित नहीं हो सका था। ठीक है, लाभ का पद परिभाषित हुआ है तो बताइए किसके द्वारा? तो ये सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा लाभ का पद, ठीक है, ये पर तो उन्नीस सौ इक्यावन में कोई परिभाषा नहीं दी गई थी उन, ठीक है, तो ये कुछ केस थे, ठीक है, इसी में बताया गया था, ठीक, देख लीजिएगा, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। देखिए राज्यसभा में उत्तर प्रदेश को आवंटित स्थान निम्न में से किन राज्यों को आवंटित स्थानों का योग है? तो देखिए उस समय भी कुछ इसमें चेंज रहा होगा क्योंकि चेंज होता रहता है। देखिए प्रश्नकाल के दौरान आंध्र प्रदेश आ जाता है, ठीक है, उसके बाद में बांट दिया, आंध्र प्रदेश में ग्यारह कर दिया गया और तेलंगाना में सात कर दिया गया। तो पहले आंध्र प्रदेश में अट्ठारह था, ग्यारह और सात में बांट दिया गया, ठीक है, कल ही ये बताए थे हम आपको। फिर कहाँ गया अविभाजित, ये राज्यसभा की सीटें हैं, लोकसभा को मत समझिएगा क्योंकि लोकसभा का इलेक्शन चल रहा है ना, तो आपके दिमाग में लोकसभा आ जाए। राज्यसभा के आवंटित सीट सोलह, योग का विभाजन उत्तर प्रदेश राज्य के तो चौंतीस के बराबर था। हम्म, लेकिन अभी उत्तर प्रदेश में ये सब हटाइए, वर्तमान देखिए, वर्तमान में इकतीस सीट उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में तीन है, आंध्र प्रदेश में ग्यारह हैं, तेलंगाना में सात हैं जो ऊपर बताए हैं, मध्य प्रदेश में ग्यारह हैं, छत्तीसगढ़ में पाँच है। तो अगर आपसे पूछे कि कहाँ की दो सीटें बराबर हैं, अभी पूछ ले पेपर में आपको, तो ये आंध्र प्रदेश और एमपी लगाइएगा, एपी और एमपी, यहाँ पर ग्यारह ग्यारह राज्यसभा की सीटें हैं, एमपी और एपी, ठीक है, ये याद रख लीजिए, ये फैक्ट याद रख लीजिए, हो सकता है कभी पूछ ही ले। अब देखिए लोकसभा में बिहार में आवंटित निम्न में से किन राज्यों का आवंटित स्थानों का योग बराबर। देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कहाँ की दो सीटें बराबर, इसीलिए सीटें चाहे राज्यसभा की हो चाहे लोकसभा की हो याद रखा करिए। अब देखिए यहाँ पर तो हम ये सब देखेंगे नहीं, यहाँ वर्तमान में दिया है। अब बिहार की लोकसभा में सत्ताईस चौ चालीस सीट है और मध्य प्रदेश की लोकसभा में उनतीस सीट। अब वाला देखिए, बाद वाला रहने दीजिए, ठीक है, क्योंकि मध्य बिहार भी टूटा है और मध्य प्रदेश भी टूटा है पेपर पढ़ने से पहले बाद में, ठीक है, तो उसमें जो कोई ज़्यादा वो नहीं है, ठीक है। अब देखिए धन निर्गमन पर किसका नियंत्रण है, तो धन निर्गमन पर किसका किसका who was control over the issue of money, ठीक है, from the consolidated fund of India. ये अच्छा क्वेश्चन है, बताइए।
तो इसका उपरोक्त में से किसी ने किसी का नहीं। अब देखिए किसका है। संसद द्वारा निर्मित कानून के प्रावधानों के अनुसार ही भारत में संचित निधि से धन निकाला जा सकता है। संसद को आकस्मिक निधि को स्थापित करने का अधिकार है। संसद का संघ को वित्त पर पूर्ण नियंत्रण होता है। प्रकलन समिति और तथा लोक लेखा समिति का गठन संसद द्वारा किया जाता है। भारत की संचित निधि पर संसद का पूर्ण अधिकार होता है। तो भारत की संचित निधि पर संसद का पूर्ण अधिकार होता है। तो यहाँ पर संसद तो दिया ही नहीं है, तो ठीक है, ये गलत ही काट देंगे, किसी का नहीं। अब देखिए यहाँ पर भारतीय संघ कौन सा संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौता को लागू करने के लिए विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा? तो आर्टिकल दो सौ तिरपन। तो आर्टिकल दो सौ तिरपन है ये, ये विधि निर्माण की। देखिए आर्टिकल दो सौ तिरपन का संसद को किसी अन्य देश के साथ की गई संधि, करार, अभिसमय अथवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन निकाय में किए गए विनिश्चित कार्यान्वयन के लिए भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र में किसी भाग के लिए विधि बनाने की शक्ति है। चलते हैं यहाँ पर देखते हैं। भारत में कोई राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकता है यदि वह राज्य स्तर पर दल कम से कम, ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, देख लीजिए यहाँ पर ये बी वाला क्वेश्चन है, ठीक है, कम से कम चार राज्यों में, ठीक है। अब देखिए उसको मत देखिए, यहाँ पर देखिए भारत में राष्ट्रीय दलों की संख्या आठ। राष्ट्रीय दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए पार्टियों को निम्न शर्तें पूरी करनी पड़ती है। चार या अधिक राज्यों में कुल वैध मतों का छः परसेंट या लोकसभा की चार सीटें, लोकसभा में दो परसेंट ग्यारह सीटें होनी चाहिए। सीटों पर बीच कम से कम तीन राज्यों में हो। निर्वाचन आयोग द्वारा चार राज्यों में राजनीतिक दल का दर्जा प्राप्त दल ही राष्ट्रीय दल का दर्जा प्राप्त करता है। तो ये जो इतना है ना, ये तीनों याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि ये तीनों बार बार पूछ लिया जाता है। अब देखिए क्योंकि अभी आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय दल का बने तो हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले। नीचे दिए गए कुछ राजनीतिक तेरहवीं लोकसभा में, ठीक है, तो ये तेरहवीं लोकसभा है, वो ये इम्पोर्टेंट नहीं है उसने, ठीक है, तो ये भी उस समय का करंट का था तेरहवीं लोकसभा की। अब देखिए यहाँ पर, ठीक है, भारत में अस्थायी दलीय व्यवस्था नहीं है। कह रहे हैं भारत में अस्थायी दलीय नहीं, अत्यधिक संख्या में राजनीतिक दल हैं, तो इसमें आपका क्या इस मतलब होगा, ठीक है, तो कौन सा सही होगा? तो भारत में अस्थायी दलीय व्यवस्था नहीं है तो ये भी सही है। भारत में अत्यधिक संख्या में राजनीतिक दल हैं, तो यहाँ भी हाँ कई देखते हैं कितनी पार्टियाँ बनी हैं, तो दोनों सही है, लेकिन व्याख्या गलत है, तो ठीक है, दोनों ही सही है लेकिन व्याख्या आपका गलत है। तो यहाँ पर आंसर दिखाते हैं बी वाला, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, भारतीय लोकतांत्रिक संसदीय व्यवस्था अपनाने वाला देश है, इसलिए संविधान के किसी अस्थायी दल की कोई व्यवस्था नहीं है। मतलब किसी अस्थायी, मतलब ऐसा नहीं है कि वो दल है तो वो हमेशा ही रहेगा, जा भी सकता आ भी सकता। नए दलों की मान्यता राज्य राष्ट्रीय स्तर पर चुनाव चिन्ह देने का चुनाव आयोग करता है, इसलिए यहाँ दलों की संख्या भी अधिक है। वर्तमान में राष्ट्रीय दलों की संख्या आठ है। ठीक है, लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है, तो लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है किसके द्वारा? तो उपरोक्त सभी के द्वारा, स्थगन के एडजॉर्नमेंट के द्वारा, प्रोपगेशन के द्वारा, डिसोल्यूशन के विघटन के द्वारा, सत्रह तीनों के द्वारा समाप्त की जा सकती है। ठीक है, तो ये देखिए इस पर किसके द्वारा, सभी के द्वारा, वही जो ऊपर बताएं वही सब लिखा गया है। यहाँ भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? जो भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनके नियुक्त राष्ट्रपति करता है। अभी सुबह वाला वीडियो में हमने इसको बताया था। ठीक है, राष्ट्रपति ही करते हैं, चाहे एडहॉक हो चाहे कार्यवाहक हो, सभी जज की नियुक्ति राष्ट्रपति ही करते हैं, चाहे हाई कोर्ट के चाहे सुप्रीम कोर्ट के हों। ठीक है, लेकिन हाई कोर्ट के जज को शपथ कौन दिलवाता है? राज्यपाल दिलवाता है। सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब, अच्छा यहाँ कौन नहीं करता, वो कहें जब, कब होती है जब ये मतलब मतलब सॉरी तदर्थ न्यायाधीशों की, तो बताइए। तो न्यायालयों के समक्ष लंबित वादों में असाधारण वृद्धि, मतलब ज़्यादा वो हो जाता है कि ज़्यादा पेंडिंग केस आ जाते हैं, तो इसीलिए तो तदर्थ न्यायाधीशों की काम बढ़ जाता है, इसीलिए किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर वो सॉरी यहाँ पर लिखा गया लंबित वादों में असाधारण वृद्धि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, एक मिनट, न्यायालय के किसी सत्र और न्यायाधीशों को कोरम पूरा, अच्छा ये वाला ज़्यादा सही है। ठीक है, न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम पूरा नहीं होता। ठीक है, तो जो न्यायाधीशों का कोरम होता है, जैसे चौंतीस दिया गया है, अभी प्रेजेंट टाइम में कितने हैं, चौंतीस है, तो चौंतीस अगर पूरा नहीं हो रहे हैं तब किया जाता है। ठीक है, तो यही इसका यही होना चाहिए, डी वाला। हाँ, मुख्य न्यायाधीश को यह शक्ति है कि वह राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से उच्चतम न्यायालय के किसी सेवानिवृत्त न्यायाधीश को अस्थायी अवधि के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में अनुरोध कर सकता है। ठीक है, यदि किसी उच्च समय उच्चतम न्यायालय के लिए न्यायाधीशों की गणपूर्ति न हो तो किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को अस्थायी अवधि के लिए उच्चतम न्यायालय का तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त किया जा सकता है। आर्टिकल एक सौ सत्ताईस याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, एक सौ सत्ताईस।
इकोनॉमिक्स, अब देखिए यहाँ भी इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन में भी काफ़ी आपका एक मतलब करंट के ही रहेंगे पोर्शन, तो देखते हैं जितना करंट रहेंगे उनको हम स्किप कर देंगे। सरकार कुछ सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयों का विनिवेश कर रही है। सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयाँ पर्याप्त रोजगार के लिए अवसर सृजित नहीं कर पाई, तो इसमें कौन सा आपका सही है? तो दोनों ही सही है, लेकिन व्याख्या गलत है, ठीक है। ऐसा हम नहीं कह सकते डायरेक्ट कि ये जो पब्लिक सेक्टर कंपनी है रोज़गार नहीं कर पाई, ठीक है। तो इसमें कौन सा बी आपका सही होगा, ए आर दोनों सही है किंतु आर एक की व्याख्या नहीं करते हैं, तो दोनों ही सही है। देखिए भारत में वर्तमान शिशु मृत्यु दर है लगभग, तो उस ये ये भी उस समय का करंट होगा। तो यहाँ पर देखते हैं वर्तमान मृत्यु दर मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में तिरालीस, असम में इकतालीस, जबकि न्यूनतम नागालैंड में, मिजोरम में, गोवा में, ठीक है। राज्यों में अब देखिए ये भी करंट का क्वेश्चन है उस समय का। अब ये देखिए ये भी उस समय का करंट का क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी उस समय का करंट का क्वेश्चन। देखो इकोनॉमिक्स वाला जितने पोर्शन है, आप बजट इस समय का जो आता है, जैसे पेपर के समय जो बजट आता है उससे पढ़ लीजिएगा, काफ़ी क्वेश्चन मिल जाते हैं। देखिए कैसे करंट के क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो आते हैं हम साइंस पर आ जाते हैं, सभी करंट के क्वेश्चन हैं। एक कृत्रिम उपग्रह को विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? जैसे कोई आप उपग्रह भेजता है, मतलब नासा ही हमारे कोई उपग्रह भेजता है, तो उसका कृत्रिम क्या होता है? तो सोलर सेलें लगाई जाती हैं। देखिए ऊपर नहीं एक प्लेट लगी रहती है ऐसे ऐसे, ठीक है, तो वो सोलर सेल होते हैं, ठीक है। ये देखिए अब देखिए तारे की अपनी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो तारे की ऊर्जा कैसे प्राप्त होती है? नाभिकीय संलयन से होती है, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन से होती है, गुरुत्वीय संकुचन ग्रेविटेशन कंडक्शन से। एक और दो सही है, तो एक और दो यहाँ पर सही है, हाँ एक और दो इसी से सही है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, नौ आविष्कृत उच्च ताप अतिचालक है क्या? New invented high temperature super conductor are, ये क्या होते हैं? तो ये क्या होता है? सिरेमिक ऑक्साइड होते हैं। क्या होते हैं? सिरेमिक ऑक्साइड होते हैं, ठीक है। अब देखिए अतिचालक किस तापमान पर अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है जिसमें लाखों की बचत हो, ठीक है। तो किस मतलब तापमान, तो ये हो सकता है सामान्य तापमान पर, एट रूम टेम्परेचर पर हो सकता है। यहाँ पर देखिए महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति जानने के लिए निम्न किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? जैसे मतलब टाइटेनिक जो डूब गया, कहाँ डूबा गया है, उसके लिए क्या किया जाता है? सोनार का उपयोग किया जाता है, सोनार, ठीक है।
ठीक है, याद रखिएगा सोनार एक ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए उच्च आवृत्ति के अल्ट्रासोनिक ध्वनि, इसमें क्या अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगों को महासागर की गहराई में भेजा जाता है। तो ये याद रखिएगा, इसमें अल्ट्रासोनिक ध्वनि का यूज किया जाता है। ठीक है, अब पंचानवे का देखते हैं। एक वह परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो हाल ही में सक्रिय हुआ स्थापित है, मतलब वो हाल ही में सक्रिय हुआ तो इस समय का कहेगा होगा, ठीक है, उस समय का रहा होगा। ठीक है, ये भी करंट का क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट नहीं है आपके लिए। रसायन शास्त्र, आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में किसका उपयोग किया जाता है? तो इन लैंपों में सोडियम का उपयोग किया जाता है। ठीक है, सोडियम परऑक्साइड, सोडियम साइनाइड, टेट्राथल लैंपों में प्रयोग किया जाता है। पीली रोशनी तरंग दैर्ध्य बहुत कम होती है जो पीली रोशनी देती है। अब देखिए निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सुमेलित सही नहीं है? ऑटोट्रॉप्स प्रोड्यूसर होते हैं, पैरासाइट कंज्यूमर होते हैं, स्पेट्रोट्रोपिक या डिकम्पोजर होते हैं, तृणभक्षी गौड़ मतलब हर्बीवोरस सेकेंडरी ये कंज्यूमर होते हैं, ये गलत है। ठीक है, तो ये वाला डी वाला आपका गलत है। जैसे तृणभक्षी या गौड़ उपभोक्ता ना होकर प्राथमिक उपभोक्ता या केवल शाकाहारी होते हैं, जैसे खरगोश। ठीक है, तो खरगोश क्या होते हैं? ये शाकाहारी होते हैं, ये इसी में आते हैं। ठीक है, हर्बीवोरस। पृथ्वी की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है। पृथ्वी की आयु वर्षों में निर्धारित किसके द्वारा की जाती है? तो इसके वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर, the number of annual length. जैसे कैसे होता है, जैसे किसी पेड़ की आयु कैसे नापा जाता है, जैसे कोई पेड़ है तो उसके बीच में वलय बनता है, ठीक, वलय, ठीक है, तो देखा जाता है ये पेड़ कितना पुराना है, जितना वलय, जैसे जैसे जिसका जितना वलय होता है उसी के हिसाब से देखा जाता है ये कितना पुराना है। तो ऐसे पृथ्वी की भी देखा जाता है, जैसे पेड़ काटते होंगे तो देखिए वहाँ पर एक वलय बना रहता है, वलय मतलब एक धारी धारी बना रहता है, ठीक है, उसी से नापा जाता है। फिर वो सॉरी यहाँ वृक्ष की, यहाँ पृथ्वी आ रहा है, ठीक है, तो मैं वही वाला एग्जाम्पल ले लिया। तो पृथ्वी का तो, तो यूरेनियम डेटिंग बेस से नापा जाता है, लेकिन यहाँ पर ठीक है, तो जो वृक्ष है यहाँ वृक्ष ही दिया गया और मैं पृथ्वी पढ़ रहा हूँ, ठीक है, सॉरी, देखिए वृक्ष है तो वृक्ष के वही है, जैसे ही मैं जो एग्जांपल बता रहा हूँ वो वृक्ष है और वृक्ष दिया भी गया है, ठीक है, तो उसका जो वलय होता है उसी से, ठीक है, दिमाग में कुछ और होता है, कुछ और क्वेश्चन एक्सप्लेन हो जाता है, ठीक है, तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है, प्लीज़ उसको इग्नोर कर दिया करिए, ठीक है, तो अपने उतना तो आप पास वो होगा ही। अब देखिए विटामिन बी टू कोबाल्ट होता है, हीमोग्लोबिन लोहा में होता है, और क्लोरोफिल मैग्नीशियम, पीतल तांबा, ठीक है।
अब देखिए, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता कमी हो जाती है तो श्वास की गति क्या होती है? तो श्वास की गति मतलब क्या होती है? तेज हो जाती है। तो कहाँ हो जाती है? बढ़ती होगी, तो ये इंक्रीज हो जाती है, तो ये बढ़ जाती है, ठीक है। रक्त में जब ऑक्सीजन की सांद्रता कमी आ जाती है, श्वास की गति तेज हो जाती है, कारण मनुष्य लगातार कार्य करता और दौड़ता है, ठीक है। तो ये डी वाला सही होगा। असुरक्षित पेयजल और बुरी, बुरी सफाई द्वारा विकासशील देशों में उत्पन्न संचरणीय रोग होता है। तो मतलब बहुत सी आस मतलब सैनिटेशन नहीं होता है, इसीलिए क्या होता है, कुछ प्रॉब्लम आती है, ठीक है, बीमारी से हो जाती है। तो वो कौन सी मतलब क्या होता है, ठीक है, उसमें कर रहे हैं। तो क्या होगा, मलेरिया हो जाता है, तीव्र प्रवाह का डायरिया हो जाता है, स्टोमोसिस हो जाता है। तो यही मलेरिया, एक्यूट डायरिया, स्टोमोसिस, यही रोग हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका बी वाला। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। मलेरिया तीव्र सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि मलेरिया के उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इस जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित किया वह क्या है? मतलब जो इस, इस मतलब प्राकृतिक उत्पाद को प्रस्थापित किया वह है तो क्लोरोक्विन, ठीक है, क्लोरोक्विन है। मलेरिया जिसके लिए प्लाज्मोडियम नामक परजीवी प्रोटोजोआ उत्तरदायी या प्रोटोजोआ मादा एनफिलीज मच्छरों से काटने से होता है। सिनकोना की छाल से मलेरिया रोग के उपचार के लिए क्लोरोक्विन नामक औषधि बनाई जाती है। ट्राई टेट्रासाइक्लिन एक एंटीबायोटिक औषधि जो बुखार के दर्द में आदि में प्रयोग होता है, एस्पिरिन पेनिसिलिन की तरह एक औषधि है। तो ये सब ठीक है, तो ये याद रखिएगा क्लोरोक्विन। कुछ जीवाणु अपना भोजन संश्लेषित कर सकते हैं। इन जीवाणुओं को में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है। तो बताइए ये तो दोनों ही सही है, ठीक है, ये दोनों ही और व्याख्या भी सही करता है। तो देखिए पढ़ लीजिएगा, वही है जो ऊपर है वही। अब देखिए यहाँ पर गोल्डन राइस, गोल्डन राइस जैव प्रौद्योगिकी उपलब्धि है जो उपभोक्ता के लिए उतनी लाभप्रद है जितनी किसानों के लिए है। इस चावल का पीलापन बीटा कैरोटीन की अधिक मात्रा प्रदर्शित करते हैं जो विटामिन ए में परिवर्तित होती है। तो इसमें कौन सा सही है? दोनों ही सही है, क्योंकि गोल्डन राइस क्यों हम खाते हैं? क्योंकि उसमें बीटा कैरोटीन मिलता है। तो सही व्याख्या भी कर रहा है, वो भी है आपका सही है। किसानों के लिए भी लाभदायक है क्योंकि वो अच्छा पैदावार से अच्छा पैसा कमा लेते हैं, तो वही है, ठीक है। देखिए ये पढ़ लीजिएगा आप वीडियो पॉज करके, देखिए ठीक वही सब है बस। और देखिए कौन ट्रांसजेनिक्स द्वारा नहीं पाया जा सकता, कौन सा ट्रांसजेनिक द्वारा नहीं पाया जा सकता है? तो क्लोनीकृत जंतुओं का उत्पादन, प्रोडक्शन ऑफ क्लोनिकल एनिमल।
कौन मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे छोटा और सबसे तीव्र गति वाला कंप्यूटर होगा? ठीक है, तो ये भी उस समय का मतलब वो है क्वांटम कंप्यूटर। ठीक है, यह है क्वांटम कंप्यूटर। वाई टू के समस्या संबंध है, तो वाई टू के जो समस्या संबंध क्या है, तो यह है अंतिम दोनों शब्दों में शून्य हो जाने पर दशा दशा में उनकी प्रस्थायी ढूंढना। ठीक है, पर्यावरण सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या होती है? जो सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसमें भूमिका है, किसमें? जल चक्र में, वाटर साइकिल में। ठीक है, वाटर साइकिल में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। किस पर्यावरण में जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है? तो गहरे डीप सी मतलब गहरे सागर में वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है। ठीक है, एकदम गहरे। तो यहाँ पर देखते हैं बायोमास संसाधन संसाधन जो एक अच्छे आधार पर उपलब्ध है और इनका प्रयोग ईंधन के रूप में या किसी अन्य के रूप में ऊर्जा उत्पादन में परिवर्तित किया जाता है। गहरे सागर में जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है। जलीय पारिस्थितिक तंत्र में बायोमास पिरामिड उल्टा उल्टा होता है। तो जलीय जो जल वाला होता है इसमें जो पिरामिड होता है ये ऐसे बनता है, ठीक, उल्टा बनता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। अब देखिए, हरित पेटी बड़े नगरों के भौतिक विस्तार को नियंत्रित करने के लिए नियोजन संकल्पना है या नगर का एक अनिवार्य संगठक है। तो दोनों ही सही है। ठीक है, दोनों ही व्याख्या सही है, देख लीजिएगा वही जो ऊपर पढ़ा हुआ। किस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है? कहना किस देश? तो नॉर्वे में। तो अभी भी है, हाँ, तो अभी भी अम्लीय वर्षा एस ओ टू और एन ओ टू के कारण होती है। नॉर्वे में सबसे ज़्यादा अम्लीय वर्षा होती है। ठीक है, आइसलैंड, स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क यहाँ पर अधिक होती है। तो पहले ये यहाँ पर रीजनिंग भी सिर्फ डेढ़ सौ क्वेश्चन में आता था। ठीक है, तो ये सब अभी छोड़ देते हैं, बाद में हम इसको करेंगे ही सी सेट में, अब अलग से आता है आपका। ठीक है, समसामयिक करेंगे नहीं तो ये भी आपका वही है। और कौन सा बच्चा, ये इतना है आपका समसामयिक मतलब करंट अफेयर, ये यहाँ पर भी है। विविध मिसलेनियस देख लेते हैं। विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 मार्च को क्या होता है, ये वानिकी दिवस, 23 मार्च को मौसम, 5 जून को पर्यावरण दिवस, 5 अक्टूबर को विश्व परिवेश दिवस मनाया जाता है। कब? 5 मतलब अक्टूबर को, हाँ 5 अक्टूबर को विश्व परिवेश दिवस। तो ये वाला सही है, देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर बताइए कौन किससे सुमेलित है, ये वाला करिए, क्वेश्चन अच्छा है। ठीक है, कौन सुमेलित है? कथक नृत्य, कथक नृत्य किससे है? ठीक है, तो बिरजू महाराज कथक नृत्य हैं। चंद के चंद्रशेखर किससे हैं? के के चंद्रशेखर तो भरत भरतनाट्यम है। भीमसेन किससे हैं? तो भीमसेन आपके हैं वोकलिस्ट, ठीक है। विजय तेंदुलकर नाटककार हैं, ठीक है। तो ये देखिए कौन सा इसमें सही होगा, ए वाला। तो ए का चौथा होगा, बी का पहला होगा, सी का दूसरा होगा, और ठीक है तो ये देखिए यहाँ देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, करमापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग का है? तो कर करमापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग, तो किस वर्ग का है ये? ये कंगयूपा वर्ग का है, ठीक है। किस वर्ग का है? कंगयूपा वर्ग का है, ठीक है। मतलब ये 2000 में भारत में पहुंचे थे, इसीलिए ये क्वेश्चन बन गया था, ठीक है। संगीत यंत्र सितार मिश्रण है। संगीत यंत्र सितार किसका मिश्रण है? तो ये किसका मिश्रण है? बीड़ा और तंबूरे का, ठीक है। बीड़ा और तंबूरे, जो सितार होता है वो बीड़ा और तंबूरे का मिश्रण होता है। इसी पर पंडित रविशंकर के शिष्य मोहन भट्ट ने बीड़ा सितार और बीड़ा का सम्मिश्रण बनाया, ठीक है। सीता और एवं बीड़ा का सम्मिश्रण बनाया। कारागम धार्मिक लोकनृत्य संबंधित है, तो, तो कारागम धार्मिक लोकनृत्य किससे संबंधित है? ये तमिलनाडु से संबंधित है, ठीक है। तो ये ये यहाँ देखिए, कारागम एक धार्मिक नृत्य है जो तमिलनाडु की महिलाओं द्वारा मंदिरों में किया जाता है। दक्षिण भारत में प्रचलित मंदिरों में देवदासी प्रथा मुख्य एक रूप है। तेरह ताली लोक नृत्य है, तो तेरह ताली के कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये राजस्थान का नृत्य है। देखिए तेरह ताली नृत्य राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है जिसमें कामड़ जात की महिलाएं नाचती हैं, जबकि कामड़ जात के पुरुष बाबा रामदेव के जी के भजन और यश गाथा गाते हैं। इस नृत्य की महिलाएं हाथ में मंजीरा लिए रहती हैं और उसे बजाने बजाते हुए नृत्य करती हैं, ठीक है। तो ये आपका 150 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो लास्ट में हम थोड़ा सा इसलिए जल्दी करते हैं क्योंकि सभी क्वेश्चन लगभग करंट, जैसे आपका ज्योग्राफी हुआ और पॉलिटी भी करंट से आ जाता है, ठीक है। तो और साइंस एंड टेक में कुछ चीज़ें इन्वेंशन होती रहती हैं उस समय, तभी करंट में आ गया हुआ, इसीलिए जल्दी चलते हैं। और हिस्ट्री में हम इसलिए स्लो चलते हैं क्योंकि हिस्ट्री आपका नया नहीं हो सकता, जो है वही रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए हम थोड़ा सा तेज़ कर देते हैं, ठीक है। तो आप उसको मतलब, और आपका टाइम भी कम लगे इसलिए मैं सोचता हूँ, क्योंकि पुराना पेपर है, जितना जल्दी कर लेंगे उतना जल्दी आपको हो जाएगा, ठीक है। तो पुराना पेपर मैं कहता हूँ पूरा कर लीजिए, एक आपको ओवरव्यू मिल जाएगा किस प्रकार से क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं, किस प्रकार से पूछे जाने की संभावना। अब जैसे लोक नृत्य के बारे में आप अच्छे से तैयार कर लीजिए क्योंकि लोक नृत्य क्वेश्चन आ सकते हैं अभी जो आ रहा है, तो ठीक है। ऐसे तो अभी 2000 का हो गया, मतलब 2000 तक हो गया।
अब आगे हम नेक्स्ट लाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। प्लीज़ अगर लाइक सब्सक्राइब करना हो तो प्लीज़ कर दीजिएगा। हम आपके लिए लिखिए एक घंटा लगभग तीस मिनट इकतीस मिनट मतलब सैंतीस मिनट हो गया, एक लगातार बोलते हैं, मतलब थोड़ा सा आ, हमें भी मतलब क्या मतलब आप कर दीजिएगा बस शेयर और लाइक, ठीक है, और सब्सक्राइब भी कर दीजिए करिएगा।